किसने कहा था आपको उत्तराखंड जाने को?
नहीं देखिए, ऐसा होता है कि वहाँ का
आप अभी भी उत्तराखंड की भारतीय जनता पार्टी में सक्रिय हैं?
जी हाँ, मैं अभी भी सक्रिय हूँ।
पुष्कर सिंह धामी की सरकार आपसे सलाह करती है? अगर भारतीय जनता पार्टी आपको ये निर्देश देती है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में आपको पौड़ी गढ़वाल से पर्चा भरना चाहिए, तो क्या आप इसके लिए प्रस्तुत होंगे?
हाँ हाँ बिल्कुल। देश ऊपर जा रहा है, हिंदुस्तान आगे बढ़ रहा है, हिंदुस्तान दो अमृत काल आ चुका है, तो हम दो हज़ार सौ साल की आज़ादी होगी वहाँ हमको हम
उसी अमृतकाल में कई लोग ये भी कहते हैं कि वेंडेटा पॉलिटिक्स हो रही है, नेताओं पे ईडी के छापे होते हैं और जैसे ही नेता भाजपा में आ जाते हैं सब ठीक हो जाता है। तो इस अमृतकाल में भी मतभेद हैं विद्वानों के बीच।
हाँ, और वो और और देखिए जो
एक 2017 में the wire में आपके ऊपर स्टोरी आई थी, इसमें इल्ज़ाम लगाया गया कि जूनियर डोभाल यानी कि आप और भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव राम माधव द्वारा चलाए जाने वाले india Foundation के निदेशकों में रक्षा मंत्री हैं, वाणिज्य मंत्री हैं, दो राज्य मंत्री हैं, संघ के कद्दावर नेता हैं, कारोबारी हैं, जिनके प्रभावशाली पिता प्रधानमंत्री कार्यालय में हैं और इससे सांस्थानिक वजन मिलता है और एडवांटेज मिलता है। How do you respond to this जो वो कह रहे हैं?
उनका जो चार्ज था यही हमें नहीं समझ आया। अंग्रेजी बहुत थी,
पैसा कहाँ से आता है और कहाँ खर्च होता है। दूसरा, उन्होंने इस रिपोर्ट में कहा कि आपको जो विदेशी रक्षा कंपनियां हैं उनसे बहुत स्पॉन्सरशिप मिलती है।
मुझे भी नहीं पता किस विदेशी कंपनी की वो बात,
जैसे उन्होंने बोइंग जैसी विदेशी रक्षा और विमानन कंपनी की बात की, इजरायली फर्म मागल की बात की। किसी चीज़ पे, किसी कंपनी पे जांच चल रही है, संबंधित मंत्रालयों के मंत्री किसी फाउंडेशन से जुड़े हैं, वो कंपनी उसको स्पॉन्सरशिप कर रही है। तो ये लगता है कि आपके साथ एक नाइंसाफी हो रही क्योंकि आपके पिता एक बड़े पद पर बैठे हैं, तो आप कुछ भी अचीव करते हैं तो ये मान लिया जाता है कि Ajit Doval जी की वजह से। एक थिंक टैंक ऑलरेडी था, तो संघ के विचार परिवार में क्या सोचती कि एक और india Foundation शुरू किया जाए?
ये तो वही बताएंगे था एक
ये तो अच्छी बात होगी ना भाई, आप आप किसी में यकीन करते हैं, आपने उसकी मदद की, दर्शक कहेंगे कि बता नहीं रहे हैं शौर्य बाबू।
नहीं नहीं वो वो नहीं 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 सब कुछ हुआ, सब कुछ हो रहा था, सब लोग कह रहे थे देश डाउन जा रहा है, डाउन जा रहा है, और फिर वही लोग वापस आ गए। तब मुझे लगा कि साहब अब बस बहुत हो गया, अब मैं ये यहाँ लंदन बैठ के इसको ये नहीं कर सकता, मुझे कुछ तो करना है। तो अब मैंने कहा कि साहब मैं तैयार हूँ कि उनके साथ।
मोहन भागवत से बात हो रही थी आप।
नहीं नहीं, मेरी उनसे बात नहीं हो रही।
अब मुझे देखिए, अब आप नाम बता नहीं रहे हो, आप नाम बता नहीं रहे हो, तो मैं फिर ऊपर से गिनवाना शुरू करूंगा ताकि कहीं तो आप पॉज लो तो दर्शकों को क्लू मिले।
आप इतने आप बड़े बड़े लोगों के नाम ले रहे हैं, आप आप बड़े नहीं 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 नहीं
2019 की कौशल श्राफ की बाइलाइन से कैरवन की रिपोर्ट है, एक मुकदमा आपकी तरफ से किया गया है मानहानि का। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार डोभाल के बेटों की फर्जी कंपनियों का जाल, इसमें इल्ज़ाम लगाया गया है कि आपके भाई विवेक वो केमैन आइलैंड में हेज फंड चलाते हैं और उसके बाद एक लंबा सिलसिला है कि किस तरीके से आप लोगों के व्यापारिक हित जुड़े हुए हैं और ये कैसे कन्फ्लिक्ट पैदा करता है। फिर आप कोर्ट में गए, क्या हुआ कोर्ट में?
उनको एक सबक सिखाना चाहिए।
केमन आइलैंड से 2017 के बाद भारत में प्रत्यक्ष पूंजी निवेश यकायक बढ़ गया।
वो केमन आइलैंड से नहीं आएगा तो कहाँ कहीं अफ्रीका से आएगा।
आप कितने बरस रहे Pakistan में, कहाँ कहाँ रहे, क्या पढ़ाई हुई, जरा वो बताइए।
करीब छः सात साल रहे और बेसिकली इस्लामाबाद में थे।
वहाँ पे जो हिस्ट्री पढ़ाई जाती है,
फॉर एग्जांपल उनको ये बताया जाता है कि उनकी जो हिस्ट्री है वो सर 1947 से शुरू हुई है, उससे पहले वो हर चीज़ को इग्नोर करते हैं। कॉमनवेल्थ गेम्स में मेडल जीत के आते हैं Hindustan,
it can be the beginning of a long debate, क्योंकि आपने कॉमनवेल्थ के मेडल्स का जिक्र किया, मेरे सामने जंतर मंतर पर धरने में बैठे पहलवानों की शक्ल।
वो अलग विषय है।
Jamghat के एक और एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस एपिसोड में हमारे मेहमान हैं india Foundation. ये एक थिंक टैंक है, लगभग डेढ़ दशक पुराना। इसके one of the founding member और डायरेक्टर Shaurya Doval. Shaurya Doval का एक परिचय ये भी है कि ये इन्वेस्टमेंट बैंकर हैं, अमेरिका समेत तमाम देशों में इन्होंने पढ़ाई की और उसके बाद कारोबार किए। Shaurya Doval का एक परिचय ये भी है कि ये उत्तराखंड की भारतीय जनता पार्टी के साथ बतौर पदाधिकारी जुड़े हैं और खालिस राजनीतिक लहजे में कहें तो टिकटार्थी भी हैं, ऐसा भी देहरादून के सियासी गलियारों में कहा जाता है। Shaurya Doval का एक परिचय ये भी है कि ये उन्नीस सौ अड़सठ बैच के केरल काडर के आईपीएस अधिकारी रहे और इस समय देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit Doval के बड़े बेटे हैं। Shaurya Doval इतने सारे परिचयों के साथ Jamghat में हमारे साथ मौजूद हैं। अलग-अलग विषयों पर, ट्रैक टू डिप्लोमेसी के विषयों पर, इन पर जो कुछ एक आरोप लगे हैं उन विषयों पर, इनकी राजनीतिक सामाजिक महत्वाकांक्षाओं के बारे में, इनका जो विज़न है india Foundation के ज़रिए जिसे ये पुश करते हैं, पूरे संस्थान पुश करता है, उसके बारे में, और ओवरऑल जो इकोनॉमिक सिनेरियो है वर्ल्ड का, क्योंकि अगर ये पहले दुनिया जहां की कंपनियों के लिए तेल और नेचुरल गैस खरीदते बेचते रहे, उसके बाद अपनी कंपनी के ज़रिए निवेश कर रहे हैं, तो हमें लगा कि इनकी समझ से भी हमें समझना चाहिए कि पैसा जा कहाँ रहा है, पैसा आ कहाँ रहा है और भविष्य की संभावनाएं क्या हैं। Shaurya Doval की भी और हमारे देश की भी। बहुत बहुत स्वागत है आपका Jamghat में।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सबसे पहले राजनीति में बात करके उसको किनारे धर लेते हैं, उसके बाद फिर आपके जो एरिया ऑफ एक्सपर्टीज़ हैं उस पर आएंगे। जिससे भी हमने बात की उसने कहा ये लगभग तय था कि 2019 में पौड़ी गढ़वाल लोकसभा सीट से Shaurya Doval चुनाव लड़ेंगे। बीसी खंडूरी जो सिटिंग सांसद थे, BJP के वयोवृद्ध वरिष्ठ नेता, पूर्व केंद्रीय मंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री, वो एक जो भारतीय जनता पार्टी का अलिखित नियम है जिसे अपनी सहूलियत के हिसाब से ट्वीक भी कर लिया जाता है, विनेबिलिटी का आर्ग्यूमेंट देके, उसके हिसाब से उनको विश्राम दिया जाएगा। पोस्टर भी चिपक गए, सक्रियता भी बढ़ गई, पर आखिरी में कुछ ऐसा हुआ कि आपकी दावेदारी पर मुहर नहीं लगी, ये कहा जाता है। आपका क्या कहना है?
नहीं, इस बात में कोई सच्चाई नहीं है। पहला, पहली बात तो ना मैं कभी दावेदार था और ना ही मुझे कभी किसी ने कहा कि हाँ आपको वहाँ का टिकट देंगे। मुझको 2018 में कहा गया कि आप क्योंकि मूलतः उत्तराखंड से हैं और आप RSS के एक रिलेटेड थिंक टैंक में काम कर रहे हैं, आप उत्तराखंड में भी सक्रिय होइए और जाकर BJP में भी थोड़ा सा काम सीखिए और जाके उत्तराखंड में जाइए। बस इतना कहना था। और क्योंकि 2018 में मुझे कहा गया और बाई कोइंसिडेंस 2019 में चुनाव थे, शायद लोगों ने दो प्लस दो लगाया और कहा क्योंकि मैं उत्तराखंड से हूँ और मैं वहाँ आया हूँ, मैं इलेक्शन टिकट का दावेदार हूँ और मैं शायद लोकसभा लड़ूंगा। उस बात उस बात में कोई सत्य नहीं था। वो 2019 में जब टिकट बटा, लोगों को साफ हो गया जब मुझे टिकट नहीं मिला कि एक्चुअली मेरा मेरे को कोई किसी ने ना कहा था ना मैं कोई दावेदार था।
आपने कहा अपने जवाब में Shaurya की कहा गया, किसने कहा था आपको उत्तराखंड जाने को?
नहीं, देखिए ऐसा होता है कि ये जो लार्जर इकोसिस्टम होता है संघ का, उसमें समय समय पर लोगों को समय अलग अलग काम दिया जाता है। तो जैसे कि क्योंकि मैं BJP और BJP और india Foundation से कई लोग एक दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस में जाते हैं, मुझे विद इन द सिस्टम कहा गया है कि आपको हम वहाँ की क्या स्टेट कार्यकारिणी में सदस्य बना रहे हैं और अगर आप इससे फाइन है BJP में काम करने के लिए तो आप वहाँ पे शुरू काम शुरू करिए, वहाँ पे जाना घूमना शुरू करिए, मिलना शुरू करिए। वो बस इतना ही था।
ये जो कैमरे के उस पार दर्शक हैं, ये political interview इस लोभ से देखते हैं कि जब नेता या भविष्य के नेता आएंगे तो हमें थोड़ा सा जो सत्ता का गर्भगृह है उसकी संरचना समझ में आएगी। तो दर्शक ये जानना चाहेंगे कि ये जो इकोसिस्टम आपने शब्द इस्तेमाल किया, हाउ डज इट वर्क? मतलब RSS टैलेंट स्पॉट करता है और फिर BJP को संकेत करता है या निर्देश देता है कि इनको यहाँ सक्रिय करिए, या BJP ऐसा करता है और कई बार संघ से आयात करता है, या बड़े समन्वय और संतुलन के साथ ये चलता है। थोड़ा ये आप अपने उदाहरण से समझा दीजिए।
देखिए, इस सवाल का मैं जवाब देने के लिए पूरी तरह सक्षम नहीं हूँ क्योंकि मैं कभी सिचुएशन में नहीं रहा हूँ कि मैं खुद डिसीजन मेकर हूँ कि मुझे ये पता हो कि ये सिस्टम में कैसे डिसीजन होता है। लेकिन जो मुझे समझ आया है वो मैं अपना बता सकता हूँ। मैंने देखा है कि अलग अलग लोगों की अलग अलग स्किल्स होती हैं और अलग अलग लोगों की इंक्लिनेशंस होते हैं। तो इस सिस्टम के अंदर जो आदमी किस काम के लिए सबसे सही होता है उसको वहाँ पर ओवर द टाइम डायरेक्ट किया जाता है। उसमें सिस्टम जो इकोसिस्टम है उसकी भी प्रेफरेंस होती है कि वो किसको कहाँ देखना चाहेगा, और उस इंडिविजुअल की भी प्रेफरेंस होती है कि वो उस तरह का काम उसको पसंद है या नहीं है। और आई थिंक कहीं पर जब वो दोनों साथ आते हैं तो इंटेंट, तो उस तरह की कैटेगरी में लोग, कुछ लोग क्वालिफाई होते हैं और उनको जगह जगह पे प्लेस किया जाता है।
इंटरेस्ट एंड इंटेंट,
Not only in the BJP but as I said within the larger ecosystem. कुछ संघ की तो और भी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं। इसके अंदर मैंने देखा कि कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो ऑब्वियसली फुल टाइम पॉलिटिशियंस हैं और फुल टाइम पॉलिटिक्स में एज अ प्रोफेशन हैं, तो उनके लिए तो चॉइस ईजी होती है, क्योंकि उनके लिए तो BJP होती है, वो कई बाहर पार्टियों से भी आते अंदर आते हैं। तो ऑब्वियसली मैं तो उस कैटेगरी में नहीं बिलोंग करता था, तो मेरे लिए कोई ये एक डायरेक्ट वो नहीं था कि मुझे BJP में ही जाना है या BJP में ही वो करूँगा। आ, तो मेरे उदाहरण में ये था कि मैं तो मैं मैं तो प्रोफेशन ढूंढ नहीं रहा हूँ, मेरे को कोई प्रोफेशन तो चाहिए नहीं, भगवान की दया से मेरे पास मेरा प्रोफेशन है। मैं तो आ, एक मे बी आप जिससे कुछ भी कह लें, अपने मिशन या पैशन से काम कर रहा हूँ, जो मैं कर रहा हूँ, वॉलंटियर हूँ, मैं अपनी मर्ज़ी से कर रहा हूँ, मैं अपनी मर्ज़ी से ही आया था और अभी भी अपनी मर्ज़ी से ही कर रहा हूँ। तो मेरे लिए कोई ऐसा मैं प्रोफेशन ढूंढ नहीं रहा था, तो मैं काफ़ी न्यूट्रल था कि मुझे कहीं भी काम करने के लिए भेज दिया जाए, मैं उसको करने के लिए तैयार हूँ। क्योंकि उन्होंने कहा कि आप उत्तराखंड में भी काम कीजिए, तो थोड़ा बहुत जो भी मेरा काम है मैं वहाँ कर दूँ।
आप अभी भी उत्तराखंड की भारतीय जनता पार्टी में सक्रिय हैं,
जी हाँ, मैं अभी भी सक्रिय हूँ, मैं वहाँ के गुड गवर्नेंस सेल का का हेड हूँ और मैं वहाँ की स्टेट कार्यकारिणी का मेंबर हूँ।
तो पुष्कर सिंह धामी की सरकार आपसे सलाह करती है,
समय समय पर जैसे कि एक सिस्टम के अंदर सलाह ली जाती है, जहाँ उनको लगता है वो करती है।
और 2024 के लोकसभा चुनाव में क्या आपकी दावेदारी होगी?
मैं उस कैटेगरी ऑफ लोगों में से नहीं हूँ जो पॉलिटिक्स को एज मैंने कहा प्रोफेशन की तरह देखता हूँ। दावेदारी वो आदमी करता है जो उसको लगता है कि वो उसका राइट है और वो अपना राइट इन्फोर्स कर रहा है या उसकी मांग कुछ मांग रहा है। मैं इसको अपने अपने लाइफ को और अपने पब्लिक लाइफ को as a as a as a mission, as a service देखता हूँ। तो अगर सिस्टम को लगेगा कि मेरी ज़रूरत है उस काम के लिए तो मुझे कह देंगे। अगर मेरी स्थितियाँ उस समय अनुकूल होंगी कि मैं कर सकूंगा तो मैं हाँ कह दूंगा, नहीं होगी तो मैं बोल दूंगा कि मैं नहीं कर सकता। पर मैं उस दावेदारी वाले गेम में नहीं हूँ, तो मेरा दावेदारी करने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता।
Let me rephrase my question Shaurya Doval, अगर भारतीय जनता पार्टी आपको ये निर्देश देती है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में आपको पौड़ी गढ़वाल से पर्चा भरना चाहिए, तो क्या आप इसके लिए प्रस्तुत होंगे?
हाँ हाँ बिल्कुल, अगर वो अगर निर्देश आएगा तो मैं उसका निर्देश का पालन करूँगा, जैसे मैंने 2018 में भी किया जब मुझे कहा गया कि आप।
अच्छा, आप मुझे ईमानदारी से एक बात बताइए, you are investment banker, you are part of a think tank and you talk very freely, लेकिन ये हमने देखा है कि पॉलिटिशियंस के कुछ फिक्स लाइन होते हैं अक्रॉस द पार्टीज की, जी मैं खुद से कुछ नहीं मांगूंगा पर पार्टी का अनुशासित सिपाही हूँ, पार्टी निर्देश देगी तो ज़रूर करूंगा। When did you learn this language, Shaurya?
No, I didn't learn this language. Actually, I believe in this language. Mm. The question is that most politicians say this language because this is the correct language to do. Mm. I come from a sort of a, a philosophy that why should I be, why should I try to be correct? Why should I I should just be correct. Why should I try to look honest? I should just be honest, it's much easier.
Yes,
ठीक है ना। मैं, मैं ये परसेप्शन क्रिएट करने की को-, कोशिश करूं कि मैं बहादुर हूं, मैं बहादुर ही बन जाता हूं, और नहीं बनता तो मैं बोलता हूं कि मैं डरपोक हूं। तो जो आपने मुझे सवाल पूछा, मैं इस बात में जेन्युइनली बिलीव करता हूं कि पॉलिटिक्स प्रोफेशन नहीं है, अरे मेरे लिए तो नहीं है, ठीक है, लेकिन पॉलिटिक्स एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है। अगर आप किसी एक सिस्टम का पार्ट हैं और आप साइन अप करते हैं तो आपको जो जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है आपको करनी चाहिए, ठीक है। अब, आ, आ, पॉलिटिक्स को भी ऐसी अप्रोच करना चाहिए, सो-, सोशल सर्विस को भी ऐसी अप्रोच करना चाहिए। अब मैं इसमें बिलीव करता हूँ, अगर ये पॉलिटिकली करेक्ट है सो बी इट, अगर कोई हो सकता है अगर पॉलिटिकली इनकरेक्ट होती तब भी मैं यही बात बोलता।
one last question related to this domain. आपके जो पिता हैं Ajit Doval जी, देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, 2014 से 2019 में 5 साल का और कार्यकाल मिला, 2024 में पूरा होगा। मैं कुछ राजनीतिक पत्रकारों से बात कर रहा था ऑफ द रिकॉर्ड, तो उन्होंने ये कहा कि एक ये संभावना बन रही है, चूंकि भारतीय जनता पार्टी इस पर बड़ा जोर देती है, एक परिवार एक व्यक्ति एक पद, और Ajit Doval जी कई बार इस तरह की मंशा भी गाहे बगाहे अप्रत्यक्ष शब्दों में प्रकट कर चुके हैं कि I want to hang my boots from the active role. तो एक संभावना ये है कि 2024 के पहले वो अपने कार्यकाल से एक ब्रेक लें और तब रास्ता खुल जाए। आपके पास भी इस तरह की खबरें और चर्चाएं पहुंचती हैं?
नहीं, बिकॉज, uh, मैं आपके दर्शकों को बता भी दूंगा इसके माध्यम की कि नॉट बिकॉज वो मेरे पिताजी हैं, बट क्योंकि वो एक, uh, you know, क्योंकि ये हमारे घर की एक फ़िलासफ़ी रही है और मैं चाहूँगा कि ये फ़िलासफ़ी मैं भी अपने बच्चों को दूँ। हम एक फंडामेंटली मेरिट बेस्ड फैमिली हैं, हम मेरिटोक्रेसी में बिलीव करते हैं। तो you know the last thing मेरे पिताजी कभी कहेंगे कि बेटा तुम क्या मैं मेरी वजह से तुम आगे बढ़ो या पीछे हटो। सवाल ये कि अगर आप में क्षमता है, अगर आप में इंक्लिनेशन है, अगर आपकी वो इच्छा है और आप में वो संघर्ष करने की कैपेसिटी है, तो आप अपना रास्ता खुद निकालोगे। एज पेरेंट्स उनका सिर्फ मुझे ब्लेसिंग्स और गाइडेंस चाहिए। तो उनका और मेरा इन चीज़ों से शायद कोई कोरिलेशन नहीं होगा कि वो उनकी ऐसी मंशा होगी मेरे करियर के बारे में या मेरी उनसे वो होगी। मुझे नहीं पता कि बाकी सिस्टम क्या सोचता होगा, बट मैं आपको अपने उसके पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ कि, अ, अ, मतलब इन दो चीज़ों का मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से कोई कोरिलेशन नहीं है। And I would not like the BJP to either reject me और accept me because of who my father is. मतलब यू नो, यू नो, वो दो अलग अलग चीज़ें हैं बिल्कुल।
ना वो एक बर्डन की तरह आए ना एक एक्स्ट्रा ब्लेसिंग की तरह आए।
एग्जैक्टली।
अच्छा, आ, आपके आलोचक जब आपके बारे में बात करते हैं, we'll come to those points, उससे पहले मैं समझना चाह रहा था कि आपकी शैक्षणिक पृष्ठभूमि क्या है, पर उससे भी पहले मैं ये जानना चाह रहा था, जो कई लोग बोलते हैं कि आपने कहा कि मैं ना तो अपने फादर की वजह से मुझे रिजेक्ट किया जाए और ना कोई सिलेक्शन में प्रेफरेंस मिले। आपके साथ एक सिक्योरिटी डिटेल चलता है, क्या कोई ऐसी घटना हुई थी जिसके बाद लगा सिक्योरिटी एजेंसीज को कि Shaurya should be provided extra cover?
देखिए, मैं इसका जवाब नहीं दे सकता क्योंकि मुझे खुद भी नहीं पता होता। अगेन हमारी कंट्री में सिस्टम ये होता है कि जब आप
क्योंकि मेरी जानकारी में 2014 से 2018-19 के बीच तक आपके साथ सिक्योरिटी नहीं होती थी, कभी नहीं थी, उसके पहले भी नहीं थी।
कभी नहीं थी, उससे पहले भी नहीं,
जी, जब आपके फादर आईबी हेड कर रहे थे तब भी नहीं थी।
नहीं नहीं सर, नहीं, तब भी नहीं, जब पहले टेन्योर में भी नहीं थी, मतलब पहले उसमें। The best I can guess is कि उनको लगा होगा कि कोई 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 इनपुट होगा या कोई थ्रेट परसेप्शन होगा जिसकी बेसिस पर उन्होंने ये डिसाइड किया होगा।
कुछ इनपुट मिले?
और ऑब्वियसली मैं तो एक, मेरी एक यंग फैमिली है, मैं एक, एक, एक यंग परिवार है, हमारे लिए तो ये बहुत डिसरप्टिव है, हमारी पर्सनल लाइफ के लिए भी, हमारी प्राइवेसी के लिए भी, हमारे काम के लिए भी। बट जो, जो क्योंकि वो ज़रूरी था और वो सिस्टम ने कहा कि आपको सही है तो, तो
नहीं नहीं, ये देखिए किसी के कुछ भी पॉलिटिकल डिफरेंस या सेम हो सकते हैं, पर इस देश में कोई भी जो किसी भी किस्म की थ्रेट का पोटेंशियल टारगेट हो सकता है, they must be provided sufficient security. इसको लेके तो मेरे ख्याल से कोई ऐसा मतभिन्नता नहीं रहती होगी। कहाँ हुई आपकी पढ़ाई लिखाई?
आ, मेरी पढ़ाई लिखाई देश भर में हुई। मैं अलग अलग जगहों में, मिज़ोरम से शुरू हुई, फिर सिक्किम में हुई, फिर मैं कुछ साल अपने Pakistan में हुई, फिर वापस Pakistan में, उसके बाद <laughs>
Pakistan में। ये बताइए, हम लोगों की बड़ी दिलचस्पी रहती है। हालांकि ज़्यादातर ग्लोबल मामलों के एक्सपर्ट ये कहते हैं कि अब भारत को उस दौर से आगे बढ़ जाना चाहिए जिसमें वो Pakistan से जुड़ी हर चीज़ से ऑब्सेस्ड रहते हैं या उसी से उनका एक नेशनलिज्म का फ्लेवर आता है। हम बहुत आगे बढ़ गए हैं उससे, पर उत्सुकता तो रहती है भरपूर, क्योंकि ज़्यादातर लोग जा नहीं पाते हैं वैध ढंग से, भारतीय वैसे ही जाते हैं। आप कितने बरस रहे Pakistan में, कहाँ कहाँ रहे, क्या पढ़ाई हुई, ज़रा वो बताइए।
करीब छः सात साल रहे और बेसिकली इस्लामाबाद में थे। मेरे पिताजी एम्बेसी में थे। तो ये है 81 से 87 तक।
कब से कब की बात है ये? 81 से 87 तक आप इस्लामाबाद में थे। बहुत हाई सिक्योरिटी एरिया रहता होगा वहाँ डिप्लोमेट्स आना।
नहीं नहीं, उस टाइम पर तो इतना नहीं था क्योंकि उस टाइम पे अफगान क्राइसिस चल रही थी, तो Pakistan was distracted with what was going on Afghanistan. Punjab crisis was just about starting. तो इंडियन डिप्लोमेट्स के लिए और इंडियन फैमिलीज़ के लिए ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी थ्रेट नहीं था, काफ़ी सामान्य।
हम्म। कहाँ पे स्कूलिंग हुई वहाँ?
वहाँ अलग अलग स्कूलों में हुई। अब यहाँ तो लोग
How was it? I'm really curious, but this is for the first time I'm interacting with an Indian citizen who has done his schooling education for years in Pakistan. So please indulge me.
it's a नहीं नहीं, it you know, it is nothing. It was just like growing up in any other part of India. ठीक है, with the only one difference is that you are a sole Indian among Among 50 other children who are against you. So you learn two things in life. First, you start loving your country, and second, you learn to fight alone. ठीक है, and, um, and, and that's exactly I think what happened with me. अगर आप एक क्रिकेट मैच हो रहा है, 49 लड़के एक तरफ हैं, आप एक तरफ हो, ठीक है ना, तो फिर आप में राष्ट्रवाद खुद ही पैदा हो जाता है, ठीक है ना, आप में अकेले लड़ने की क्षमता भी खुद ही आ जाती है। तो other than that I think उसमें कोई ऐसी कोई अर्थ शैटरिंग एक्सपीरियंस नहीं है जिसके लिए that much to talk about.
But you have to always be conscious. वहाँ पे जो हिस्ट्री पढ़ाई जाती है
हाँ, तो वो, you know, that's a separate matter. Obviously मुझे उस बात का एहसास तब नहीं था when I was younger, but you know now that I have seen the world, मैं दुनिया देखा है, मतलब you know over the years, I think उन लोगों को एक बहुत डिस्टॉर्टेड सेंस ऑफ, uh, रियलिटी दिखाई जाती है, ठीक है ना, of who they are and where they are coming from. For example in their school books, for example उनको ये बताया जाता है कि उनकी जो हिस्ट्री है वो सिर्फ 1947 से शुरू हुई है, उससे पहले वो हर चीज़ को, अ, इग्नोर करते हैं, और उसको अगर थोड़ा बहुत पढ़ाते भी हैं तो इस लाइट में पढ़ाते हैं of Muslim superiority over, over Hindu, uh, Hindu population, ठीक है।
in their school books,
सो उनको एक रॉन्ग नोशन होता है कि उससे 1947 से पहले वो हिंदुस्तान के हुक्मरान थे और अब 47 के बाद उन्होंने एक नई कंट्री बना ली, अब उसके हुक्मरान हैं, you know. So you know very distorted perception of, नहीं, उससे पीछे जा ही नहीं पाते।
Ghazni से पीछे जा ही नहीं पाते हैं।
उनकी हिस्ट्री शुरू होती है, अ, मोहम्मद बिन कासिम के अराइवल के साथ इन सिंध।
और राजा दाहिर पर उन्होंने हमला किया जब,
हाँ एग्जैक्टली, और वहाँ से प-, प-, Pakistan की हिस्ट्री शुरू होती है और उसको वो Pakistan की हिस्ट्री मानते हैं सरप्राइजिंगली।
तो वो इंडस वैली वगैरह के बारे में नहीं पढ़ते हैं।
हाँ, वो इंडस, इंडस वैली के अंदर भी वो सिर्फ हड़प्पा मोहनजोदाड़ो के बारे में पढ़ते हैं और उसी को फिर वो उससे six hundred seven hundred A D में मोहम्मद बिन कासिम से जोड़ देते हैं।
कितने सारे स्पॉट्स दो ढाई हजार का जंप मार देते हैं।
हाँ, भी पूरा जंप मार देते हैं। उसमें बीच में कोई गुप्ता डायनेस्टी, मौर्य डायनेस्टी, उसके बारे में कुछ नहीं बात करते हो, यू नो, ठीक है। उसमें उनका और, और हम साउथ जाएं, चोलास वगैरह, उनके बारे में तो उनका इंटरेस्ट भी नहीं है क्योंकि वो सिर्फ नॉर्दर्न इंडिया से और नॉर्दर्न, अ, वेस्ट इंडिया से रिलेटेड हैं, तो उसको इतने ही रखते हैं। तो उन लोगों का वो है, वो as you can see, uh, you know, क्या कहते हैं, <laughs> अगर आप अनपढ़ हो तो उसकी प्राइस आप पे, पे करते हैं ultimately in the long run.
दोस्त भी बने वहां पे।
तो, तो स्वाभाविक है जब रहे।
Are you in touch with them?
Unfortunately not, because, uh, जब, जब ये, जब once I came back then उस ज़माने में तो कोई ऐसा इंटरनेट वगैरह नहीं था, you know, given my father's profession, you know, I could not stay in touch with them. Uh, but you know, hopefully, uh, maybe someday in life <laughs> I'll bump into them.
Yes, but I am really curious Shaurya, मतलब ये अब I can not imagine being in a very hostile territory, hostile not in a very confrontational sense all the time, पर बीइंग अवेयर ऑफ दिस, मुझे अपनी किसी भी आइडेंटिटी को लेके अगर चौबीसों घंटे अवेयर रहना पड़े that I am a male, I am a North Indian, और I am a UP वाला, और I am a Hindi speaking fellow, और I am a journalist, एक आइडेंटिटी लेके आपको लगातार कॉन्शियस, उससे एक अलग सा प्रेशर रहता है। क्या हाउ इज it?
ये, ये, ये प्रेशर, ये प्रेशर हर उस इंडियन को रहता है जो किसी फॉरेन कंट्री में रहता है। इसीलिए हिंदुस्तान में रहकर हम अपने को रियलाइज़ नहीं करते कि हम कितने सौभाग्य हैं कि हम आज एक इंडिपेंडेंट इंडिया में रह रहे हैं। हमें अपनी आइडेंटिटी के बारे में कॉन्शियसली लुक, अगर आप अमेरिका में भी पले, पले बड़े होते हैं, अगर आप अफ्रीका में भी पले बड़े होते हैं और आप वहाँ के लोगों से अलग होते हैं, तो आपको इस तरह की अपनी आइडेंटिटी के बारे में हमेशा कॉन्शियस रहना पड़ता है। इस दुनिया का सिर्फ एक ये खित्ता है जहाँ पर आप अपनी आइडेंटिटी से बिल्कुल, जब आप दिल्ली एयरपोर्ट पे, बम्बई एयरपोर्ट पे लैंड करते हैं तो आप हर तरह से आज़ाद होते हैं, मुक्त होते हैं। और इस बात का एहसास करने के लिए, एज you rightly said, आपको दुनिया के बाहर, इंडिया के बाहर जाना पड़ता है, भारतवर्ष के, कि रियलाइज़ करने के लिए कि आपके पास क्या क्या
तो जो एक हल्की सी टेंशन रहती है ना, किसी भी आप एयरपोर्ट पे घूम लो, कितने भी कॉन्फिडेंट हो, और आप जैसे ही वो बोलते हैं अब आप भारत के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर आ चुके हैं, तो लाइक अब सब ठीक है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली। और इसका बड़ा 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 इंटरेस्टिंग मैं उदाहरण देता हूँ कि दुनिया में लोग कहीं भी हों, जब ये कोविड की सिचुएशन आई और दुनिया भर में सारे एयरपोर्ट वगैरह बंद कर दिए गए, तो बड़े-बड़े करोड़पति वगैरह जिन लोगों के अपने अपने हवाई जहाज़ हैं, बाहर बाहर विदेश में रहते हैं, उन लोगों ने कहा कि साहब हमें देश में आने दीजिए। तो लोगों ने कहा कि भाई अभी तो पता भी नहीं हो रहा है क्या हो रहा है, आप लोग वहाँ विदेशों में हैं, बड़े समृद्ध हैं, आपके पास सारी दुनिया भर का मेडिकल ट्रीटमेंट है, सब है, वो सब छोड़ के आप इंडिया क्यों आना चाहते हैं? तो मैंने लगे साहब पता नहीं भविष्य में क्या होगा, ठीक है ना, लेकिन अगर अब जो भी होगा हो अपने गाँव में ही हो, तो आप बस हमको हमारे हवा पर्सनल हवाई जहाज़ को लैंड करने दीजिए इंडिया में, कि अब अगर मरना ही है तो वो सब पैलेस वैलेस में अपने नहीं, जहाँ लंदन अमेरिका में, हम अपने गांव में ही जाके अपना लास्ट का इन that period जब कुछ people did not know कि अनसर्टेनिटी।
Period of अनसर्टेनिटी।
आप जब कभी भी देश की सिचुएशन देखने, कहीं पर फॉरेन में कॉन्फ्लिक्ट होता है, अभी सूडान में हो रहा है, कभी यूक्रेन में था, सबसे पहले हम अपनी कंट्री वापस जाना, हम अपने घर वापस जाना चाहते हैं, which is defined as India, as वहाँ जाके फिर हमको लगता है हम सेफ हैं, फिर वहाँ जाके हम गाली देंगे, सरकार को गाली दें, समाज को गाली दें, जो करना चाहें करें, बट पहले हमें घर पहुंचा दो, you know. तो बड़ी अजीब सी बात है, but it is true that you know for all Indians India is ultimately the safest place in the world.
Pakistan से फिर आप भारत आ गए, यहाँ पे
यहाँ पे फिर मैंने अपनी दिल्ली में स्कूलिंग ख़त्म करी और उसके बाद मैंने हिंदू कॉलेज से अपना अर्थशास्त्र में इकोनॉमिक्स की डिग्री पास करी, इकोनॉमिक्स ऑनर्स। फिर मैं No, no.
then you went to Annamalai
Actually, I was, uh, I was, I was at Hindu College and I was going to study further to do my. I wanted to become a PhD and do my masters and become an economist. But uh, I was all of 20 and I मेरे को कैंपस से ही सेलेक्ट कर लिया गया। एक बड़ी मल्टी बड़ी मल्टीनेशनल होती थी फर्म कॉल्ड आर्थर एंडरसन। वो ज़माने में आई आई एम्स और से रिक्रूट करती थी, कुछ चंद बच्चों को लेती थी स्टीफन्स, एल एस आर, हिंदू वगैरह से।
DU के कॉलेजेस से।
मुझे वहाँ से सेलेक्ट कर लिया उन्होंने। मैंने चार साल उनके साथ नौकरी करी एज अ मैनेजमेंट कंसल्टेंट। उस टाइम पे उनके पास एक अकाउंटिंग फर्म थी, तो मैंने अपना चार्टर्ड अकाउंटेंसी की भी डिग्री कर ली, तो I qualified as a chartered accountant.
क्योंकि मुझे बाहर जाना था एमबीए करने के लिए, और उस वक्त सोलह साल की है, सॉरी चौदह साल की एजुकेशन की रिक्वायरमेंट होती थी अमेरिका में, हमारी तीन साल की डिग्री होती थी। तो सीए की डिग्री के साथ मैंने एक मास्टर्स इन इकोनॉमिक्स भी कर लिया अन्नामलाई यूनिवर्सिटी से, क्यों अगर मेरी एप्लीकेशन में टेक्निकलिटी की बेसिस पे ना रिजेक्ट हो जाए, क्योंकि सीए की डिग्री को वो लोग प्रोफेशनल डिग्री मानते थे, एकेडमिक डिग्री नहीं मानते थे, उसकी ज़रूरत नहीं पड़ी। फिर मेरा लंदन बिजनेस स्कूल में और यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में एडमिशन हो गया। तो फिर मैंने एक, हाँ, तो मैंने एक साल लंदन बिजनेस स्कूल में किया और एक साल यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में एमबीए किया।
ये क्या डुअल डिग्री थी?
फिर उसके बाद मैंने अपनी एजुकेशन ख़त्म कर दी।
फिर उसके बाद
फिर वहाँ से मैं, मैं I got recruited to Morgan Stanley, जो बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट बैंक है। तो मेरा न्यूयॉर्क वॉल स्ट्रीट में मैंने अपना काम शुरू किया as a banker, as an investment banker in New York. फिर कुछ साल मैं न्यूयॉर्क में पोस्टेड था।
किस सेक्टर में थे आप?
मैं ऑयल एंड गैस में था। ऑयल एंड गैस, मैं मर्जर्स एंड एक्विजिशंस में था। मैं कॉर्पोरेट फाइनेंस का जो होता है, मैं सेल्स एंड ट्रेडिंग या उस मार्केट्स में नहीं था, मैं कॉर्पोरेट फाइनेंस का बैंकर था। और उसके बाद फिर मैंने कुछ साल,
सऊदी अरब जाने का सिलसिला वहीं से शुरू हुआ?
हाँ, वहीं से मेरा सऊदी अरब जाने का
बताइए जरा भाई साहब, कैसा देश है? हमने तो सिर्फ फिल्मों में देखा है, तस्वीरों में देखा है, मक्का मदीना देखा है, मोहम्मद बिन सलमान की, की जो कोशिशें हैं और जो उन पे साजिशों के इल्ज़ाम लगते हैं उनके बहुत सारे ब्यौरे देखे हैं यूरोपियन और अमेरिकन मीडिया के ज़रिए।
<laughs>
आप तो हो क्या आए हैं, आप बताइए।
मैं तो, मैं तो उसको दो, मैं दो, मेरी, मेरी सऊदी अरब की ट्रैवलिंग शुरू हुई राइट आफ्टर 2001 सितंबर, एक्चुअली सितंबर 11 में मैं जब हुआ, मैं न्यूयॉर्क में कुछ ही बिल्डिंग दूर काम कर रहा था मॉर्गन स्टैनली में जब हुआ, तो उस टाइम पर बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस क्रिएट हो गए और बहुत सारे ट्रैवलिंग के लिए रिस्ट्रिक्शंस हो गए सऊदी अरब जाने के लिए। लेकिन क्योंकि ऑयल एंड गैस बैंकिंग तो वहीं होती थी, बड़ी बड़ी हमें कंपनियां वहाँ थी, तो उनको कुछ वॉलंटियर्स चाहिए थे मॉर्गन स्टैनली में जो वहाँ सऊदी अरब जाने को तैयार हो जाएँ, मतलब जो लोग तैयार हो जाएं, हाँ, जो जो क्योंकि अमेरिकन सिटीजन्स वगैरह तो बहुत।
Volunteers, the people were not ready. Was it labeled as a country of Laden?
It was at that time there was a lot of different perception in the West about what had happened and you know their approach to uh, to Saudi Arabia. Yet they needed to engage with Saudi Arabia because yes. they were heavily dependent on oil on that point in time. You know, America hadn't started work on shale at that time. Mm. So um, you know, by chance I also I was quite keen. I was quite neutral कि मैं कहाँ काम करूँ. मैंने कहा चलिए मैं यही ऑयल एंड गैस का काम, हाँ मैं करता हूँ।
मैं होके आता हूँ सऊदी अरब।
तो वहाँ से मेरा चाहते हो तो उस सऊदी अरब जो 2001 का सऊदी अरब है और अब 2023 का सऊदी अरब है, उसमें तो बहुत फ़र्क है।
हाँ,
ये ना उसमें बहुत, और I think उसमें जो ये करंट क्राउन प्रिंस हैं मोहम्मद बिन सलमान, उनका बहुत बड़ा रोल रहा है उस अपने कंट्री को और समाज को ट्रांसफॉर्म करने में।
बताइए जरा हमारे दर्शकों को।
2001 का जो सऊदी अरब था वो काफ़ी रिस्ट्रिक्टिव था, उसमें जैसे कि महिलाओं के कोई राइट्स नहीं थे। अगर ऐसे हम मॉर्गन स्टैनली में अपनी किसी फीमेल कोलीग को लेके नहीं जा सकते थे, क्योंकि आप सऊदी अरब तभी जा सकते थे if you are either accompany for a female, if you are either accompanied by your father और योर ब्रदर। तो अगर आपके साथ किसी ट्रांजैक्शन पर या डील पर कोई महिला काम कर रही थी तो वो she could not accompany you on the on those trips. उस ज़माने में तो कोई जूम वगैरह भी नहीं था, so she would have to, so you know simple things like that. और if you were a if you are a non Muslim तो आप पे बड़े सारे रिस्ट्रिक्शंस थे। अगर आप शाम को, जैसे कि अगर आप शाम को कहीं मॉल में या कहीं वॉक कर रहे हैं और अचानक you know नमाज का टाइम हो जाता है, तो आपको मतलब ऑब्वियसली जो सारे उनकी जो मॉरल पुलिस थी वो सारे मुस्लिम्स को तो फोर्स करती थी कि आप जाके नमाज़ पढ़िए।
किस तरह के,
तो मॉरल पुलिस वो you know they would, उनके पास एक छोटी छोटी जैसी होती थी और वो लोगों को <laughs> मारते चलते थे कि आप जाइए कि जाइए और वो करिए।
कैसे फोर्स करती थी? डंडा लेके घूमते रहे, सोटे मारते हुए चलते हैं मॉल में,
तो तो वहाँ से वो था सऊदी अरब।
और आप जैसे घूम रहे हैं मॉल में, अब आप तो
नहीं तो आपसे पूछ लेते थे कि आप, आपको बस हमेशा अपना आइडेंटिटी कार्ड कैरी करना पड़ता था, और अगर आपको अगर क्योंकि आपको ऑब्वियसली वो डिस्टिंक्शन नहीं कर पाते थे तो एक बार पहले तो पूछते ही थे आपसे। अगर कोई वेस्टर्नर होता या फॉरेनर होता एंग्लो सैक्सन तो उससे तो नहीं पूछते, पर आपसे पूछ लेते थे तो आप अपना पासपोर्ट दिखा देते थे कि भाई मैं तो नहीं हूँ, मेरा तो हिंदू था। फिर आपसे कहते थे कि ठीक है आप रह लीजिए, लेकिन नहीं नहीं तब आपसे वो कुछ नहीं करते थे।
तब तो कोई बेअदबी नहीं करते थे।
ठीक है,
अच्छा ये बताइए, जैसे वो ऐसे सीनरी वीनरी में दिखाते हैं सब लोग, वो ऐसे चोंगा और वो बांध के घूमते वहां सब लोग, सब लोग।
हाँ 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 तब तो सब लोग घूमते थे। अब तो बहुत रिलैक्स हो गया। अब तो महिलाएं, उस ज़माने में महिलाओं को गाड़ी चलाना अलाउड नहीं था, ठीक है ना। अब तो महिलाएं भी गाड़ी चलाती हैं, लोगों की भी ड्रेस सेंस बदलता जा रहा है। अभी तो रिसेंटली मैं देख रहा था कि उन्होंने रेड सी फेस्टिवल की, उस टाइम पे तो कोई पिक्चर हॉल वगैरह भी नहीं थे, हमारे शाहरुख खान साहब और बड़े बड़े हॉलीवुड के एक्टर्स और एक्ट्रेसेस वहाँ जाके गए। तो उस टाइम पर उस टाइम पर एंटरटेनमेंट के नाम से कोई टीवी भी नहीं चलता था, मतलब चल एक दो चैनल रहे होंगे।
तो आप पहली बार मोहम्मद बिन सलमान से कब मिले?
नहीं नहीं, मेरा उनसे कभी पर्सनल व्यक्तिगत मुलाकात नहीं हुई है, मैं उनसे नहीं मिलता हूँ, लेकिन मैं मतलब
उनके भाई बंधुओं से, दोस्तों से तो हो चुकी होगी।
हाँ हाँ मतलब उनके मतलब वो क्योंकि वो उस, उस मतलब उनके एक, ये भी एक बड़ा लंबा विषय है, क्योंकि सऊदी अरब के अंदर जो जो सो कॉल्ड प्रिंसेस हैं वो बहुत बड़ा नंबर है, करीब एक्चुअली आज की तारीख में वो 2000 से ऊपर प्रिंसेस हैं, ठीक है। तो नहीं नहीं, किसी को किसी के नाम याद नहीं रहते, और सबसे बड़ा कईयों के नाम भी रिपीट होते हैं।
सबको एक दूसरे के नाम याद रहते हैं?
तो अगर आप एक प्रिंस के नाम से जान, जैसे कि हमारे यहाँ ये होगा ना कि मनोज, तो भाई कई एक परिवार में चार मनोज हो सकते हैं, तो वहाँ भी ऐसा ही है। तो कई सारे दो हज़ार हैं तो हाँ उनके पास उनके पास अपना रॉयल आई कार्ड होता है, अपनी रॉयल सील होती है बताने के लिए कि उसमें भी उनका कैटेगराइजेशन होता है कि वो किस टीयर वन प्रिंस हैं, टीयर टू प्रिंस हैं।
तो उनके पास भी एक आई कार्ड होता है क्या, एक अलग सा रॉयल आई कार्ड? और वो जो फोटो दिखाई जाती है इंटरनेट पे कि उनकी गाड़ियों में सोना मढ़ा हुआ है और ऐसे सोने की चेन में चीते को लेके जा रहे हैं, वो होता है सही में?
<laughs> ऐसा <laughs> अरे मैंने तो कभी नहीं देखा, पता नहीं अगर होता होगा तो, अरे मैंने तो ऐसा कभी नहीं देखा।
देखिए आप हो आए हैं, अक्सर जाते हैं, तो हमें लगा मौका मिला है तो पूछ लें।
हाँ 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 नहीं नहीं बिल्कुल।
So you went there as a as a banker, oil and gas की फील्ड में, ऑयल प्राइमरली। क्या तजुर्बे रहे आपके on the business front? What was your learning?
No, you know, I, I realized that uh, मतलब one thing was very obvious even then कि uh, after September 11, the world would completely change its dependence on fossil fuel because उसकी जो पॉलिटिकल और जियो स्ट्रेटेजिक कॉस्ट थी वो बहुत ज़्यादा हो गई और उसी वक्त अमेरिका ने फिर ऑल्टरनेटिव एनर्जी पे काम करना शुरू किया, शेल पे काम करना शुरू किया। तो the oil producing countries, particularly Saudi Arabia, also became very conscious कि हमारा ये जो तेल है ये हमेशा के लिए नहीं चलेगा और ये जो हमारे को दुनिया में प्री
और इस पे जो अर्थव्यवस्था के रूप में निर्भरता है,
हाँ, वो उसमें नहीं चलेगी और हम हमको कुछ बदलना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम नहीं बदले, अगर हमने अपने आप को नहीं चेंज किया तो जब ये तेल या जब दुनिया को इस तेल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो फिर हमारी आमदनी का सोर्स क्या होगा। लेकिन क्योंकि इतना पैसा आ रहा था और सोसाइटी के अंदर ऑलरेडी इतनी लेवल ऑफ डिपेंडेंस थी कि उसका जो पॉलिटिकल कॉस्ट था बदलने के लिए, सिस्टम को बदलने के लिए, परिवर्तन लाने के लिए, अगर आपको इस तरह का परिवर्तन लाना पड़ता तो आपको स्कूल चलाने पड़ते, महिलाओं को रोल देना पड़ता, इकोनॉमी को खोलना पड़ता, फॉरेनर्स को लाना पड़ता, मतलब कई सारी चीज़ें करनी पड़ती क्योंकि आप ऑल्टरनेटिव इंस्टीट्यूशनल चेंज लाना पड़ता।
इंस्टीट्यूशनल चेंज।
उसको करने के लिए किसी में इतनी पॉलिटिकल विल नहीं दिखी कि कर उस कॉस्ट को लेने की। अंटिल uh, कुछ few years ago Mohammed bin Salman came and rose became the crown prince. और जिस रेट से इस बात की मुझे लगता है वहाँ पर एक्सेप्टेंस तो थी, वो पता तो था कि साहब ये गलत हो रहा है, लेकिन इसको हम टैकल कैसे करें, इसमें हम परिवर्तन कैसे लाएं। तो जब वो आए उन्होंने फिर वो सारी चीज़ें करना शुरू करी और उसको ओवरनाइट बदलना शुरू किया। सबसे पहले तो उन्होंने इन्हीं इन्हीं में से बड़े बड़े प्रिंसेस को लेकर लिटरली एक जेल में बंद कर दिया और उनसे कहा कि आप सब अपने जो भी आपका स्टेट स्पॉन्सर्ड मनी है या मोनोपोलीज हैं उनको वापस करिए स्टेट को, तभी हम आपको, अब वो जेल फोर सीजन्स होटल था लेकिन वो अलग बात है, लेकिन वो कई लोग वहाँ महीनों महीनों बंद रहे और उनको, और ये सब बड़े बड़े बिजनेसमैन थे, बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट थे, बड़े बड़े प्रिंसेस भी थे। तो पर मैंने एक समाज में अपने अपने तरीके से लीडर्स परिवर्तन लाते हैं, लेकिन मेरा मानना यह है कि जिस तरह उन्होंने अपने समाज में परिवर्तन ला रहे हैं, जिस तरह वो समाज को ओपननेस की तरह ले जा रहे हैं, महिलाओं को एम्पावर कर रहे हैं, he looks like a leader with a vision.
अच्छा, आपको इस तरह की जब सार्वजनिक बातचीत हो रही जैसे ये, तो अब जैसे अब आप ये सब बता रहे हैं एमबीएस के बारे में, हमको ध्यान आ रहा है वो अमेज़ॉन वाले भाई साहब को उनने एक मैसेज भेज दिया, उस पर उनने क्लिक किया तो उनके फ़ोन की हैकिंग हो गई, फिर वो जो पत्रकार है खशोगी वो गया दूतावास में, लौट के ही नहीं आया। तो वहाँ के एस्टेब्लिशमेंट को इन सब खबरों का फ़र्क पड़ता है कि पत्रकार की हत्या का इल्ज़ाम लग रहा है, अमेज़ॉन के फाउंडर की फ़ोन हैकिंग का इल्ज़ाम लग रहा है? Are they worried about this optics?
Yes, I am sure they are very, I am, I don't know of, मतलब formally whether they are worried or not, because that only they will know. But obviously they are also very conscious, as every modern state is, कि भाई हमारा ग्लोबल परसेप्शन क्या जा रहा है, लोग हमारे अंदर हमारे बारे में क्या सोच रहे हैं। अगर लोग हमारे बारे में ये सोच रहे हैं और हमारे को ऐसा सोचते हैं तो फिर क्या वो हमारे साथ तिजारत करेंगे, क्या हमारे अंदर निवेश करेंगे, क्या हमारे साथ बिजनेस में डील करेंगे। तो हर nation is conscious of its image. I am sure they are also conscious of their image, and, uh, and then whenever that image gets distorted और goes off the road, they probably try to correct it, should at least try to correct it.
Interesting. तो ये इन्वेस्टमेंट बैंकिंग के बाद अगला पड़ाव क्या था आपको?
तो फिर साहब मैं तो वहाँ से मेरी पोस्टिंग लंदन हो गई, मैं लंदन में काम करने लगा। लेकिन मैं हमेशा कुछ ना कुछ, अ, अ, देश के लिए करना चाहता था। मैं I was not just happy.
आपके भाई भी वहीं रहते हैं, विवेक।
हाँ, मेरे छोटे ब्रदर भी वहीं, he is a British citizen and, uh, he is also a banker.
He is a British citizen? Hmm. He is also a banker.
He went to the London School of Economics, uh, and then went on to work for Credit Suisse, then for Bear Stearns, very, very big American banks. Mm. Then he used to run British Airways Suspension Fund, and so he was also.
आप क्या करते हैं वो?
अब वो अबू धाबी में he is the, uh, number 3 guy of a very large bank called for.
Abu Dhabi में। इंटरेस्टिंग।
तो,
और आप भारत में रहते हैं ज़्यादातर, ट्रैवल तो करते रहते होंगे।
तो 2009 में, हाँ, तो 2009 तब तो मैं कुछ काम करना चाहता था देश में वापस, और मैं अपने कुछ वो, अ, ये 2003-4 साल से ही शुरू हो गया था, क्योंकि देखिए मैं बहुत यंग एक इन्वेस्टमेंट बैंकर बन गया था, मैं सेटल्ड था, I had move to London, I you know I was I was doing okay in life, but I wanted to give something back to my country, but I didn't know what to do because I was I was outside, I wasn't in the government, I wasn't in, in, in politics, or I was had I was not in social work.
ये किस साल की बात है? 2000?
And that is where I must give great, uh, um, things to the, uh, to, uh, to the, uh, Rashtriya Swayamsevak Sangh, to the RSS, because it's a great platform for people who want to give back. I did not know much about it at that time, but I got to meet them and, and I expressed a desire.
किससे मुलाकात हुई आपकी?
अब ये सारी लंबी कहानी है, इसको आप छोड़िए, नहीं नहीं अब इसको कहा, पर वो एक, एक बट नेट नेट उसका ये हुआ कि मुझे कहा,
अरे हम कहानी सुनने के लिए बैठे हैं भाई साहब। अरे कुछ एक नाम आप इसलिए बता दीजिए, मान लीजिए आज की तारीख में लंदन में एक और भारतीय है जो बैंकर है,
नहीं नहीं उनके कहे वो आके मेरे से मिलने, मैं उनको रास्ता दे दूंगा।
Shaurya Doval से मिलने हैं, इंटरव्यू में नहीं बताएंगे।
<laughs> पर ये हुआ कि, अ, मुझे, मुझे कहा गया और मैं धीरे धीरे, अ, मुझे लगा कि मुझे कुछ करना चाहिए। और बाय द टाइम, अगर आपको याद है, 2009 में देश में बहुत निराशा थी, एक के बाद भ्रष्टाचार कार्य हो रहा था, बॉम्बे का इंसिडेंट भी हो गया था, और सब कुछ हुआ, सब कुछ हो रहा था, सब लोग कह रहे थे देश डाउन जा रहा है, डाउन जा रहा है, और फिर वही लोग वापस आ गए।
तब मुझे लगा कि साहब अब बस बहुत हो गया, अब मैं ये यहाँ लंदन बैठ के इसको ये नहीं कर सकता, मुझे कुछ तो करना है, चाहे मैं कुछ भी परिवर्तन ना ला सकूँ। तो अब मैंने कहा कि साहब मैं तैयार हूँ। उन्होंने कहा आप भारत वापस आने को तैयार हैं? मैंने कहा हाँ। तो उन्होंने कहा चलिए एक छोटा सा शोध संस्थान शुरू करते हैं जिसका नाम india Foundation है।
आपकी राम माधव से बात हो रही थी क्या?
नहीं, उस वक्त मेरी राम माधव जी से परिचय नहीं था। राम माधव जी उस वक्त स्वयं से RSS के यहाँ दिल्ली में स्पोक्समैन थे। उनको ये काम दिया गया india Foundation शुरू करने का, और मुझे काम दिया गया उनके साथ।
मोहन भागवत से बात हो रही थी आप?
नहीं नहीं, मेरी उनसे बात नहीं हो रही।
अब मुझे देखिए, अब आप नाम बता नहीं रहे हो, आप नाम बता नहीं रहे हो तो मैं फिर ऊपर से गिनवाना शुरू करूंगा ताकि कहीं तो आप पॉज लो तो दर्शकों को क्लू मिले।
आप इतने, आप बड़े-बड़े लोगों के नाम ले रहे हैं, आप आप बड़े नहीं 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 नहीं, अरे देखिए, छो, छोटे मोटे लोगों के लिए, हम जैसों के लिए, कोई कार्यकर्ता के लिए आपको एक टास्क दिया जाता है। मैं जो आपको पहले कह रहा था, मुझे टास्क दिया गया है कि आप राम माधव जी के साथ काम करिए और उनको सहयोग दीजिए। काम तो राम माधव जी को दिया गया india Foundation चल बनाने का, मुझे तो कहा गया आप उनके साथ उनका सहयोग करिए और उनके साथ, तो मैं उनके साथ 2009 में जुड़ा और मैंने ये india Foundation का काम शुरू किया। इसको लेते मैं फिर वापस अपने परिवार को लेके इंडिया वापस आ गया 2009 में।
2009 में। तब तक आपके पिताजी भी सर्विस से रिटायर हो चुके थे और विवेकानंद फाउंडेशन शुरू कर चुके थे। आप उससे नहीं जुड़े?
कोइंसिडेंटली नहीं, मेरा विवेकानंद फाउंडेशन से आ, कोई लिंक नहीं है। मतलब वो तो RSS का थिंक टैंक है, उसके अलावा मतलब मैं लोगों को जानता हूँ जो वीआईएफ में है, पर मेरा मैं मैंने कभी वीआईएफ में काम नहीं किया या मेरा उससे कोई लिंक नहीं है।
वाई? मतलब एक एक थिंक टैंक ऑलरेडी था, तो संघ के विचार परिवार में क्या सोच थी कि एक और india Foundation शुरू किया जाए?
ये तो वही बताएंगे जिन्होंने ये डिसीजन लिया है, लेकिन मुझे लगता है कि मुझे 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 लगा कि मुझे लगता है कि india Foundation को थोड़ा सा यंगर प्रोफाइल के लोगों के साथ स्टाफ किया गया और शायद हमारा BJP के साथ ज़्यादा मोर एक्टिव रोल था इवन इन 2009 कि जैसे कि कई सारे कई सारे BJP के लोग भी india Foundation का पार्ट थे, आ, जैसे कि जी हाँ, जैसे कि वो थी सुरेश प्रभु जी थे वगैरह।
अरे आप तो वैरायटी ऑफ पोर्टफोलियो के मास्टर हैं आप तो। किस तरह का रोल था, थोड़ा उदाहरण देके समझा पाए अगर। जैसे निर्मला सीतारामन।
जो वीआईएफ में कोई ऐसे लोग नहीं थे जो BJP और जो पॉलिटिकल लोग थे, तो वो ज़्यादातर वो ज़्यादातर security, foreign policy, bureaucrats, generals,
वीआईएफ में कहा जाता है कि टॉप शॉट्स थे, retired bureaucrats,
intelligence officers वगैरह लोग थे। तो वो they were working on just that area,
the policy area,
Uh, the, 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 the secure, the secure, the geopolitics and security area. Mm-hmm. And they were all professionals in that sense. Mm-hmm. In India Foundation, there was a much younger set of people who were also, who were also moving between the BJP and the, and were getting involved in, you know, things like elections and stuff like, and were also part of the BJP.
churning ज्यादा है।
Like Nirmala ji was spokesperson of the BJP also, and she was also within with India Foundation, working on certain areas. So there was much more, uh, much more. So I, I would have thought.
तो आपका क्या Role था जब india Foundation बना, तो क्या जिम्मेदारी दी गई आपको?
नहीं, मेरा तो, मुझे तो शुरुआत से यही जिम्मेदारी गई थी गई थी कि जब एक नई ऑर्गेनाइजेशन बनती है उसमें लोगों को जोड़ना, इकोनॉमिक इश्यूज पे काम करना, थोड़ा बहुत फॉरेन पॉलिसी के इश्यूज़ पे काम करना। उस वक्त तो तो मैं वही काम करता आया आ रहा हूँ तब से।
जब आप india Foundation में काम कर रहे थे Shaurya, तब आपको जानकारी थी कि विवेकानंद फाउंडेशन में आ, काले धन और भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन को लेके एक रूप एक रूपरेखा बन रही है, जिसमें आपके पिताजी के निर्देशन में गोविंदाचार्य, स्वामी रामदेव, अन्ना हजारे, इन सबको अलग-अलग छतरियों के नीचे से फिर एक प्लेटफॉर्म पे लाने की कवायद चल रही है कि एक मूवमेंट शुरू हो, क्योंकि डोभाल साहब उस समय एक डिटेल जो एक गुरुमूर्ति जी के साथ आ, पेपर प्रेजेंट हुआ था, तैयार हुआ था BJP के निर्देश पे, उसका भी हिस्सा थे।
नहीं, मुझे कुछ आइडिया नहीं था और आ, मुझे कोई कोई आइडिया नहीं था। और उस उसका कारण भी ये है कि जैसे मेरे पिताजी तो एक इंटेलिजेंस ऑफिसर रहे हैं सारी ज़िंदगी, तो हमारे घर में हम अपने पिताजी से वो क्या काम करते हैं इस बारे में पूछने का कोई ऐसा वो है सिस्टम नहीं है। हम लोग अपने घर में सिर्फ घर की हम अपने घर में अपने घर की बात करते हैं, तो हम लोग ये सब काम वाम की बात नहीं करते।
ही मेंटेन सीक्रेसी।
तो मुझे पता था मेरे पिताजी वीआईएफ में काम कर रहे हैं, लेकिन वो वीआईएफ में क्या क्या काम कर रहे हैं और क्या क्या चीज़ें चल रही हैं वो हमें नहीं पता था। india Foundation का इस मुहिम से कोई लेना देना नहीं था, मतलब हम लोग इसमें इन्वॉल्व।
तो अभी क्या करता है india Foundation?
तो india Foundation एसेंशियली तीन चार एरियाज़ में काम करता है। वो एक तो काम करता है हमारी जो फॉरेन पॉलिसी और सिक्योरिटी एरिया के अंदर, तो उसका एक हमारा डिवीज़न है, उस पर हम दुनिया भर में कॉन्फ्रेंसेज ऑर्गेनाइज करते हैं, पेपर्स लिखते हैं।
वो जो इंडियन ओशन वाली,
इंडियन ओशन एक सच कॉन्फ्रेंस है, उसके तरह एक काउंटर टेररिज्म कॉन्फ्रेंस है, कई तरह के वर्किंग ग्रुप्स होते हैं, कई तरह के बायलैटरल डायलॉग्स होते हैं, थिंक टैंक्स।
थोड़ा अगर आप आम जनता को उदाहरण के साथ समझा सकें क्या होता है, जैसे ये इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस है, अभी ढाका में होने जा रही है,
तो क्या होता है, हाँ, तो जैसे कि इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस अभी ढाका में हो रही है, तो ये सोच, ये अभी छठी इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस है, इसके ऐसे पहली पांच जगहों पे हो चुकी है, सिंगापुर में, हैनोई में, कोलंबो में, अबू धाबी में, मालदीव्स में।
अबू धाबी में।
बेसिकली एक सोच आई कि देखिए साहब, ये जो इंडियन ओशन का रीजन है ये एक समुद्र है जो इंडिया के नाम पर बेस्ड है। इसके चारों तरफ जो छोटे छोटे देश हैं वो हमेशा भारतवर्ष से किसी न किसी तरह से जुड़े रहे हैं, सभ्यता के माध्यम से, खान पीन के, एजुकेशन के, उससे व्यापारिक संपर्क।
व्यापारिक संपर्क रहे हैं।
तो ये डिसाइड हुआ कि यार ठीक है, सरकार के माध्यम से तो बहुत काम चलता है, एक इंडियन ओशन आईओआर ऑर्गेनाइजेशन भी है, कई तरह के प्रोग्राम्स होते हैं, पर एक सामाजिक तरीके से भी एक वहाँ के इंटेलेक्चुअल्स को, वहाँ के बिजनेस हाउसेस को, वहाँ के political leaders को आइडिया ऑफ इंडिया के साथ और इंडियन ओशन में क्या रूल्स होने चाहिए उससे जोड़ा जाए, एक, एक और एक कमिटी ऑफ नेशंस बनाई जाए जो ये तय करें कि हम अपने लोग, हम अपना अपना संचालन कैसे करेंगे। इस इंडियन ओशन में बहुत सारी चीज़ों की कारण ये रहा है कि बाहर के लोगों ने यहाँ पर इन्वॉल्व हुए। अमेरिका की इतनी बड़ी सेवेंथ फ्लीट है दिएगो गार्सिया में, बस तो you know पहले फ्रेंच कॉलोनीज थी पुराने टाइम पर, हैं टापू हैं एग्जैक्ट।
अभी भी कुछ एक टापू हैं उनके पास, फ्रांस के पास।
तो ये डिसाइड हुआ कि साहब ये इसको इस पे काम किया जाए, तो उन सब देशों को जोड़ने के लिए और वहाँ के लोगों को जोड़ने के लिए out in the in not in the government domain but in the social domain India Foundation ने ये काम शुरू किया। तो हमने सिंगापुर का एक थिंक टैंक है उनके साथ काम करना शुरू किया, अब श्रीलंका में थिंक टैंक्स हैं उनके साथ, इस तरह हम जगह जगह पे, और हम, हम धीरे धीरे इन कंट्रीज़ में इस कॉन्फ्रेंस को ले के माध्यम से अवेयरनेस बढ़ा रहे हैं, आइडियाज़ को डिस्कस करते हैं कि हमें क्या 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 थीम्स होनी चाहिए इस इस रीजन की। तो एक लाइक
सरकार से किस तरह का कोऑर्डिनेशन और कनेक्शन रहता है india Foundation का? संघ से तो जुड़ाव है ही। आ, कई लोगों ने कहा कि आप ट्रैक टू डिप्लोमेसी में बहुत इन्वॉल्व रहते हैं कि फ़र्ज़ करिए कि कोई देश है जिसके साथ अभी बहुत एक्टिव संबंध नहीं, मान लीजिए Pakistan, या कोई बड़ी ट्रेड डील होनी है जिसमें चाहते हैं कि दोनों देशों की कंपनियां साथ आएं और कारोबार बढ़ाएं, तो आप लोगों को वो जिम्मेदारी दी जाती है बिना ऑफिशियली कहे कि भाई थोड़ा माहौल बनाइए, इंटरेक्शन करिए, और आपकी जो समझ है फिर वो सरकार तक पहुंचाई जाती है कि हमको ये समझ में आया। थोड़ा इस हिसाब से बताइए india Foundation के बारे में।
ये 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 फॉर्मूलेशन पूरी तरह करेक्ट नहीं है, क्योंकि सरकारें इस तरह नहीं काम करती, ठीक है, जो सरकारों को जानते हैं। क्या होता है कि सरकारें किसी भी समय पर नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस को का इस्तेमाल करती हैं या उनसे सहयोग लेती हैं, जिसे आप कहेंगे माहौल बनाने में और इनपुट्स लेने में। सरकार को कई जगहों से इनपुट्स आती हैं, अपने माध्यम, सबसे ज़्यादा तो उनको अपने माध्यम से आती हैं, अपने चैनल्स के थ्रू आती हैं, पर उनको मीडिया के माध्यम से आती हैं, उनको एनजीओज के माध्यम से आती हैं, उनको तो india Foundation का काम बेसिकली अभी तो अभी तो बाई you know surprise, मतलब कोइंसिडेंटली BJP की सरकार है, इसलिए उसको इसलिए आप इसको जोड़ सकते हैं कि सरकार के ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने में। बट india Foundation का जो ऑब्जेक्टिव था वो was beyond the government, you know, it was about advocating about India, about promoting India's point of view to the rest of the world. And उसमें ऑब्वियसली जब BJP की सरकार होगी तो क्योंकि हम सब एक ही अम्ब्रेला ऑफ ऑर्गेनाइजेशन से आते हैं, तो ऑब्वियस है कि जिनमें उनको लगता होगा कि हम सहयोग दे सकते हैं, वो हमसे पूछते होंगे कि हमसे कहते हैं कि आप इसमें इस काम में मदद करिए। जहाँ उनको लगता है कि हम कुछ कंट्रीब्यूट नहीं कर सकते वहाँ नहीं करते, हमसे यूज़ नहीं लेते होंगे हमारा।
अच्छा, और आप india Foundation के साथ साथ एक टॉर्च इन्वेस्टमेंट के सीईओ भी हैं।
जी, तो क्या हुआ कि जब 2009 में मुझे कहा गया कि आप, मैं, मैंने डिसाइड किया कि वापस हिंदुस्तान आइए, तो you know मैं I was very young, I also had a very young family to look after, तो I could not give up everything and fully become, you know, dedicate 100% of my time. Mm. So at that point in time मैंने डिसाइड किया कि मैं अपना कुछ शुरू करता हूँ mm. और मैं अपना कुछ व्यवसाय शुरू करूँगा जो मेरे area of related area of interest का या जो मेरे कॉम्पिटेंस का है। mm. और मैंने एक तय किया कि मैं उसको अपने व्यवसाय को हिंदुस्तान के बाहर रखूँगा। मैं मतलब अपना जो व्यवसायिक काम है, क्योंकि मेरे पास तो कहीं भी ऑप्शन था, मैं हाँ मतलब और मेरे तो ग्लोबली एम्प्लॉयबल था, मैं न्यूयॉर्क में था, फिर मैं लंदन में था, तो मैंने डिसाइड किया कि मैं सिंगापुर में एक फंड मैनेजमेंट कंपनी शुरू करूंगा और मैं दुनिया भर में मतलब जैसे होता है इसमें अपना कैपिटल रेज करूंगा और उसको निवेश करूंगा।
क्लैश ऑफ इंटरेस्ट ना हो।
वहाँ से मुझे मेरी तनख्वाह मिलेगी, वहाँ से मैं अपने बच्चों का और अपनी फैमिली का की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मीट करूँगा और हिंदुस्तान में मैं सिर्फ पब्लिक सर्विस करूँगा। तो ये डिसीजन मैंने जब 2009 में डिसाइड किया वापस आने का कि मुझे, तो मैंने ये तय किया कि मैं X percentage of time India Foundation को दूंगा और एक्स परसेंटेज ऑफ टाइम मैं टॉर्च इन्वेस्टमेंट्स को दूंगा।
पहले जीएस नाम
हाँ, पहले उसका नाम जूस था, फिर हमने उसको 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 चेंज करके टॉर्च कर दिया।
जूस टॉर्च कर दिया। एक 2017 में द वायर में आपके ऊपर स्टोरी आई थी, इसमें ये स्वाति चतुर्वेदी ने स्टोरी की थी। Think tank run by NSA Ajit Doval son has conflict of interest writ large. इसमें इल्ज़ाम लगाया गया कि जूनियर डोभाल यानी कि आप और भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव राम माधव द्वारा चलाए जाने वाले india Foundation के निदेशकों में रक्षा मंत्री हैं, वाणिज्य मंत्री हैं, दो राज्य मंत्री हैं, संघ के कद्दावर नेता हैं, कारोबारी हैं, जिनके प्रभावशाली पिता प्रधानमंत्री कार्यालय में हैं, और इससे सांस्थानिक वजन मिलता है और एडवांटेज मिलता है। आपने इंगेज भी किया था इस स्टोरी में, how do you respond to this जो वो कह रहे हैं?
You know, अब अभी तो अब हमको हाइंडसाइट का एक्सपीरियंस है कि हमको इस स्टोरी को कैसे हैंडल करना चाहिए, तो उस तक तो हमें भी नहीं पता था ज़्यादा ये, पर you know ये स्टोरी इतनी शैलो और इतनी इनुएंडो से भरी हुई थी, मतलब जिसमें इसका इसका एक्चुअली स्टोरी का कोई स्टोरी में उनका जो चार्ज था यही हमें नहीं समझ आया। अंग्रेजी बहुत थी, ठीक है ना, जैसे आपने कहा कि उसमें ये हैं उसमें ये हैं, तो ये तो मैटर फैक्ट था ये कि मतलब ये ये निर्मला सीतारमन जी हैं या मैं किसी का बेटा हूँ, ये बात तो कोई 2017 में नई बात तो नहीं पता चली। तो उसमें चार्ज क्या था? अगर उनका चार्ज ये था कि क्योंकि ये सब हैं इसलिए इसमें कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, तो फिर उनको ऐसे अगर उन्होंने इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म था, वो जाते करते, वो ऐसे साइट करते कि पाँच छः एक दो चार पाँच या एक भी उदाहरण कि साहब यहाँ पे उनका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आया और हमको पता है कि उनका कॉन्फ्लिक्ट था। अगर आप उस पूरे आर्टिकल को पढ़िए तो उसमें यह कहा कि हाँ इसमें कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो सकता है क्योंकि उनका था, पर उनको एक उदाहरण नहीं देते। हमारा उसमें सबमिशन था कि साहब अगर आपको लगता है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, तो हमें तो कहीं नहीं लगा कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट था। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट तब होता है कि जब हमारे दो अलग अलग इंटरेस्ट कॉन्फ्लिक्ट करें। हम दोनों का इंटरेस्ट देश की सेवा है, सरकार अपने वो अपने अपने माध्यम से अपने गवर्नमेंट रोल में कर रहे हैं, हम प्राइवेट रोल में उसको कर रहे हैं। तो वो आर्टिकल बहुत मतलब मेरे ख्याल से उसमें कोई सब
उन्होंने दो तीन चीज़ें उसमें कही थी। एक, india Foundation की अपारदर्शी वित्तीय संरचना, पैसा कहाँ से आता है और कहाँ खर्च होता है, इसको लेके उन्होंने कहा कि ये ट्रस्ट रन है। दूसरा, उन्होंने कहा कि आप जेमिनी फाइनेंशियल सर्विसेज,
ये पहले इसको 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 एक एक करके आपके माध्यम से उनके जवाब दे देते हैं फिर। तो उन्होंने कहा साहब कि इसका वो, वो फंड कहाँ से आता है और फंड कहाँ से जाता है। तो पहली बात तो इस सब की फाइलिंग जैसे कि हर ट्रस्ट की होती है वो, और पब्लिकली जहाँ भी गवर्नमेंट की एजेंसीज होंगी वहाँ पे होती होगी, वो जाके वहाँ से फाइनेंशियल्स निकाल सकती थी, उसको चेक कर सकती थी कि भाई कोई 2009 में भी हुई होगी, 2010 में भी होगी, 2000 ऐसे ही चलता आ रहा होगा। तो क्या सरकार को कोई ऐसी उसमें आ, कोई अद्भुत बात थी, या 2014 के बाद सरकार ने उनको अगर कहीं इस्तेमाल किया तो सरकार के ऑडिटर्स ने या सरकार में कहीं बताया गया कि साहब ये कोई ऑब्जेक्शन रेज हुआ? तो मुझे तो नहीं लगता कि इसमें कोई डिफरेंस था। हम 2009 से भी 14 भी काम करते, तब भी कई बार हमको सरकारें, लाइक सरकारें और भी थिंक टैंकों को करती हैं, हमसे काम कराती थी, तो हमको उसके लिए कुछ
यूपीए सरकार india Foundation से सलाह करती थी।
सलाह नहीं, आप नहीं समझे, सलाह तो सलाह मतलब
थोड़ा उदाहरण समझाते हैं क्योंकि कई चीजें बड़ी जटिल हैं, आम जनता को समझ में आए जरा।
नहीं, जैसे कि उस टाइम पर हमने बॉर्डर मैनेजमेंट पे बहुत काम किया कि बॉर्डर मैनेजमेंट की इशू को लेकर तो हमने उसमें बड़े बड़े कॉन्फ्रेंसेज ऑर्गेनाइज करी, हमने बॉर्डरों से लोगों को लाया के तो उस समय की भी सरकार थी, उन्होंने कहा ये बहुत अच्छा तरीका है कि आप बॉर्डरों से छोटे गाँव को लोगों को ला के आते हैं, हम भी अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को भेजते हैं जो उनको बातों को सुने कि वहाँ के बॉर्डर के लोग क्या कह रहे हैं। आपने दिल्ली में कॉन्फ्रेंस, आपको ये कॉन्फ्रेंसेज एक दो जगह और भी ऑर्गेनाइज करनी चाहिए, तो हम तब भी करते थे। अब 2014 के बाद क्योंकि हम वो लोग जानते थे कि ये शायद जो हम काम कर रहे हैं वो इंपॉर्टेंट है, उन्होंने हमको और ज़्यादा किया। तो पर ये कहना कि बिल्कुल भी नहीं करते थे भी गलत होगा। लेकिन मैं ये मैं उस विषय पे नहीं बात कर रहा हूँ, मैं अभी बात कर रहा हूँ आपने जो उनका चार्ज था कि साहब ये वो, वो, सब उनकी उनकी कहाँ कहाँ से फंडिंग आती है, तो किस हाँ हाँ जो आपके बात करें तो किसी भी थिंक टैंक की फंडिंग उसकी कॉन्फ्रेंसेस से, उसके पब्लिकेशन से और उसके और और बाएं उसके कभी कभी उसके एडवर्टीजमेंट से आती है, ठीक है ना।
अपारदर्शी वित्तीय संरचना टर्म था।
हमें कोई सरकारी एडवर्टीजमेंट नहीं मिलता, हमें कोई हम हम कॉन्फ्रेंसेज ऑर्गेनाइज करते हैं, उसमें कभी कभी सरकार हमको कंट्रीब्यूट करती है विद अदर जो जो कर, जो कोई यूनिक नहीं है, और बाकी हमारी फंडिंग कोई और संस्थाओं से आती है जो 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 पब्लिक इंस्टीट्यूशंस हैं, जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हैं सॉरी, तो वो तो वो तो पहले भी आती थी, अब भी आती है। और मुझे नहीं लगता कि हमारी एक्टिविटी के लेवल में कोई बहुत ज़्यादा चेंज आया है 2014 से पहले, और मैं तो थोड़ा आया पर इतना बड़ा काम नहीं चेंज आया है।
दूसरा, उन्होंने इस रिपोर्ट में कहा कि आपको जो विदेशी रक्षा कंपनियां हैं उनसे बहुत स्पॉन्सरशिप मिलती है।
<laughs> तो ये देखिए, ये ये वो वही मैंने कहा ना, वो उन्होंने कई चीज़ें बात की, ऊपर उन्होंने एक भी उदाहरण नहीं दिया। मुझे भी नहीं पता किस विदेशी कंपनी की वो बात।
जैसे उन्होंने बोइंग जैसी विदेशी रक्षा और विमानन कंपनी की बात की, इजरायली फर्म मागल की बात की, डीबीएस जैसे विदेशी बैंक की बात की।
ये सब, ये पहली बात, पहली बात मागल का नाम हमने कभी सुना नहीं। डीबीएस बैंक है, बोइंग एक एक वो है एयर एयरलाइन कंपनी है, और उन्होंने कॉन्फ्रेंस को स्पॉन्सर किया। उन्होंने वो कॉन्फ्रेंस को स्पॉन्सर करने से ये बात कहना कि उससे भारत सरकार का डिसीजन इन्फ्लुएंस हुआ तो बहुत ही रिडिकुलस होगा, क्योंकि कॉन्फ्रेंस में कितना खर्चा आता होगा, you know you know you know आपको लगता है और उसको तो ये कहना, और उसमें कई सारी इंडियन कंपनीज ने भी किया।
Can not be perceived as a favour, that's what you want to say.
आपने No, but that's what I'm saying. If it was something that was never being done, and then somebody had done, for example, suddenly these companies have started funding an organization that never did any of this activity. Boeing, for example, funds many other think tanks, or not, not think tanks, but the conferences of that thing. They, they get advertisement slots. They put their, उनको कैसे पता चला बोइंग ने फंड किया? तो बोइंग ने अपना एडवर्टाइजमेंट लगाया ना कि हम स्टेट कि हमने ये कॉन्फ्रेंस फंड किया।
So you are saying there is nothing to hide.
Of course अगर हमने हाइड करना होता तो फिर हम उनसे कहते कि आप हमें फंड भी करिए और हमको हमारे वहाँ पे अपना बैनर भी लगाइए कि आप हमारे गोल्डन स्पॉन्सर हैं या हमारे वो स्पॉन्सर हैं। तो ये बात कहना कि जस्ट because,
जैसे उन्होंने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि निर्मला सीतारामन तब तक डायरेक्टर थी, निदेशक के तौर पे जुड़ी थी, या सुरेश प्रभु जुड़े थे, तो कहने कि भाई आप वाणिज्य मंत्रालय चला रहे हो, आप वित्त मंत्रालय चला रहे हो, और यहाँ पे बहुत सारी कंपनियाँ आ रही हैं जिस संस्थान से आप जुड़े हो, तो किसी तरह का फेवर, इसीलिए वो बार-बार वो
वही तो मैंने कहा, मैंने आपको तो बताया, मैंने कहा उसमें सिर्फ इनुएंडोज और इम्प्लीकेशन थे without any substance. So for example, हाँ एग्जैक्टली, जैसे कि उन्होंने कहा कि आप, क्योंकि कोई भी कोई भी सरकार का रूल कहता है कि आपको पास कोई ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं होना चाहिए, जिसके तहत अगर आपको याद है सोनिया गांधी जी ने नेशनल एडवाइजरी बोर्ड से उस ज़माने में उनके जो भी उसका ऑर्गेनाइजेशन थी रिज़ाइन करना पड़ा उनको, क्योंकि वो इनमें से जब ये मिनिस्टर्स थे इनमें से कोई आदमी india Foundation से ना पहले ना बाद में कोई तनख्वाह या किसी तरह की रिम्यूनरेशन लेता था।
संयोगों पे बात की।
ये तो एक सोशल एक्टिविटी है, कोई किसी मंदिर की कमेटी का चेयरमैन हो सकता है, उसका ये मतलब थोड़ी या किसी उसका उसका अब उनका काम उनको ना ही समय दे पाए, इसमें टाइम डिवोट करना वो अलग बात है, बट कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट कैसे हुआ, मतलब you know ये हमें जानना हम चाह रहे थे उनसे भी।
उन्होंने कहा कि जैसे सीबीआई प्रवक्ता के हवाले से उन्होंने लिखा आर के गौड़ के कि सत्तर हज़ार करोड़ की लागत से राष्ट्रीय एयरलाइंस के लिए 111 एयरक्राफ्ट खरीदे जाने हैं, ये बोइंग के, इस पर जांच पड़ताल चल रही है। अब किसी चीज़ पे, किसी कंपनी पे जांच चल रही है, संबंधित मंत्रालयों के मंत्री किसी फाउंडेशन से जुड़े हैं, वो कंपनी उसको स्पॉन्सरशिप कर रही है, तो वो बोल रहे थे कि ऐसे तो लिंक कनेक्ट हो रहा है।
तो साहब वही तो मैंने कहा ना कि अगर देखिए आपको एक बात मैं बताता हूँ, मुझे इसका सबसे अच्छा उदाहरण एक बार एक इमिग्रेशन ऑफिसर ने दिया। मैं एक एयरपोर्ट पे जा रहा था, तो वहाँ सर एक ज, जनाब आए जिनके पास, मैं भी वहीं लाइन में खड़ा हुआ था, जिनके पास एक पाकिस्तानी पासपोर्ट था। तो हमारे दिल्ली एयरपोर्ट पे उन्होंने पाकिस्तान साहब ने उन इमिग्रेशन ऑफिसर से पूछा कि साहब मैं तो Pakistan से आया था, मुझे बड़ा डर था कि अगर मैं अंदर आऊँगा तो आप मुझे बड़ा परेशान करेंगे, मुझसे पूछ कई सवाल पूछेंगे, तो आपने तो कुछ भी नहीं पूछा, आपने ठप्पा लगा दिया, मैं जा रहा हूँ। मैं पीछे वाली लाइन में खड़ा था, मैं कॉन्वर्सेशन सुन रहा था। तो उस इमिग्रेशन ऑफिसर ने कहा, उन्होंने कहा देखिए साहब ऐसा है, जो गलत काम करने वाले आते हैं वो पासपोर्ट लेके थोड़ी आते हैं। हिंदुस्तान में घुसने अगर आपने कुछ गलत काम करना था तो आपकी पासपोर्ट लेके अपने रूल के हिसाब से आने की जरूरत, सारे दुनिया भर में बॉर्डर से टेररिस्ट घुसते हैं, ये घुसते हैं, आपको पासपोर्ट लेके आने की ज़रूरत है।
सारे कैमरों के सामने।
अगर किसी फाउंडेशन ने गलत काम करना होता, अगर उसको इस तरह का काम करना होता और वो इस एक्टिविटी में इंगेज होता, तो उसको ये ये सब करने की ज़रूरत होती और उसको एडवर्टाइज करने की ज़रूरत होती। तो मेरा मतलब, जैसे मैंने कहा ना कि आप कहने को तो कुछ भी कह सकते हैं, अच्छा उसके बाद चलिए कहा तो फिर सिद्ध करिए। अब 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 हम पे ही ओनस है कि आपने, आप बताइए कि साहब नहीं किया आपने, तो अब आरोप तो आप लगा रहे हैं, आप बताइए ना कि अच्छा बोइंग ने किया तो मुझे बताइए कहाँ वो बोइंग ने इतना कॉन्ट्रैक्ट जीता, उससे उसने india Foundation को बहुत बड़ा फ़ायदा किया। पर उस बात को सिर्फ कहने के लिए, इसीलिए क्या होता है कि देखिए पब्लिक लाइफ में, और मुझे आपने अच्छा सवाल रेज किया, कोई भी कीचड़ फेंक सकता है, लेकिन की, और फेंकते ही हैं तो पब्लिक, लेकिन कीचड़ स्टिक करता है या नहीं करता इस बात पे डिपेंड करता है कि उसमें सच्चाई है या नहीं। अब तो नौ साल हो गए, ये तो 2017 के बाद क्यों नहीं लिखा फिर उन्होंने आर्टिकल, 18 में क्यों नहीं लिखा, 19 में क्यों नहीं लिखा, 20 में, हर Election, और हो सकता है हर Election के पहले कुछ बोलते हैं, पर कोई ये मानता तो नहीं है ना, क्योंकि इसमें एक्चुअली सच्चाई नहीं है कि साहब ये ये जो लोग ये काम कर रहे हैं ये इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि ये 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 इनको कुछ पैसा कमाना है, ये करना है, ये इसलिए कर रहे हैं कि मे बी राइटली और रॉन्गली इस बात से इंस्पायर्ड है। और india Foundation कोई 2014 में थोड़ी शुरू हुआ, हम कोई 2000, हमने, हमें क्या पता था 2009 में जब हमने काम शुरू किया कि 2014 में निर्मला जी, और वही हमारा आर्ग्यूमेंट है कि निर्मला जी वित्त मंत्री बनेंगी और नहीं बनती तो करती रहती india Foundation में काम। तो अब आपने कहा कि साहब आपने आर्टिकल लिख दिया कि जी वो वित्त मंत्री थी या उस वक्त रक्षा मंत्री थी और ये है और वो india Foundation से जुड़ी हैं तो ज़रूर कुछ गलत होगा।
इस चीज़ को भी हाईलाइट किया गया कि आपके सऊदी राज परिवार के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। बताया गया कि जीएफएस के chairman prince Mishal bin Abdullah bin Turki bin Abdullah Aziz Al Saud, ये पूरा एक नाम है,
हाँ एक नाम है। <laughs>
ये शासक परिवार के सदस्य हैं और अब्दुल्ला बिन तुर्की बिन अब्दुल्ला अजीज़ अल सऊद के बेटे हैं और ये जीएफएस के चेयरमैन हैं। तो इस चीज़ को क्यों हाईलाइट किया गया आपके हिसाब से?
पता नहीं, ये ये इतना इस बात का मतलब कोई कोई न, न सर न पैर। बट वही मैंने कहा कि आ, आ, दो दो चीज़ों को जोड़कर ऐसा ऐसा एक इम्प्रेशन देना कि साहब उसमें कोई गलत होगा। मैं सऊदी अरब 2001 से जा, जाता था, मैं उनको 2001 से जानता हूँ। जब मैंने अपना व्यवसाय शुरू किया 2009 में, उन्होंने मेरे को कहा कि मैं आपकी साथ आपके आपको थोड़े पैसे देता हूँ मैनेज करने को। हमने कहा आप बहुत अच्छे नाम हैं, आप बहुत वहाँ आप हमारी कंपनी के चेयरमैन बनिए। उन्होंने कहा मैं बहुत खुशी से आप लोगों को आप काम शुरू कर रहे हैं, मैं आपको करना चाहता हूँ। तो आज भी चेयरमैन है, आज भी मेरे ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर चेयरमैन।
ऐसे लोगों को विरोधाभासी तो नहीं लगता है कि आप भारतीय जनता पार्टी के मेंबर हैं, है ना? भारतीय जनता पार्टी की एक छवि बताई जाती है कि एक उग्र राष्ट्रवादी और हिंदुत्ववादी पार्टी की छवि, और सऊदी अरब के शासक परिवार के लोग आपके साथ तिजारत कर रहे हैं।
तो उसमें क्या, उसमें
नहीं नहीं, मैं कह रहा हूँ इसको इसलिए इतना बेमेल लगता है क्या आपके आलोचकों को?
नहीं, मुझे बिल्कुल नहीं लगता। मुझे लगता है कि हम हमारी हम हम अपने बारे में जब इतने आश्वस्त होते हैं और इतने कॉन्फिडेंट होते हैं कि हम कोई काम जो कर रहे हैं वो वो आ, आ, हम उसमें करे करेक्ट हो तो हमें कोई घबराने की बात। फॉर एग्जांपल सारे मेरे सऊदी मित्र जानते हैं कि मैं एक हिंदू नेशनलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को बिलोंग करता हूँ, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के ऑर्गेनाइजेशन बैक्ड हूँ, और मैं तो दो हज़ार नौ में भी जानते थे और दो हज़ार तेईस में जानते, पर वो मुझे मेरी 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 प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस की वजह से आ, मेरी I hope मेरी मेरी बात को वैल्यू करते हैं, मेरे से इंगेज करते हैं, और तब भी कर रहे थे जब ये लोग नहीं थे, और मेरा एक्सपेक्टेशन है कि तब भी करते रहेंगे जब ये लोग नहीं होंगे।
और ये भी कि आपके पिता राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं।
तो आप यही मैंने कहा, क्योंकि वो अंग्रेजी में सही है ना, just because you are just because you have a hammer everything is a nail. तो क्यों
Shaurya, आपको ये लगता है कि आपके साथ एक नाइंसाफी हो रही क्योंकि आपके पिता एक बड़े पद पर बैठे हैं, तो आप कुछ भी अचीव करते हैं तो ये मान लिया जाता है कि Ajit Doval जी की वजह से है?
अरे नहीं नहीं नहीं, मुझे कोई नाइंसाफ़ी नहीं हो रही, और इसमें मुझे नहीं नहीं नहीं, वो ऐसा ऐसा क्या,
नहीं नहीं, मैं ऑप्टिक्स के उस पर कह रहा हूं कि being the son of a famous father.
Oh, it's a matter of pride and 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 thing, and I hope the only thing is that उसमें people expect me to hold the same standards, uh, and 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 I expect to hold the same standards of whatever you may ascribe it to, discipline, loyalty, hard work, uh, nationalism, etc. That's all. That is the only pressure. Other than that, there is no pressure.
तो आपके पिताजी तो हम ये आपके पिताजी तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से खूब मिलते हैं, आपकी मुलाकात होती है?
नहीं नहीं, मेरी कोई मुलाकात नहीं होती उनसे।
अरे कभी अब
नहीं नहीं, अब नहीं होती। वो पहले जब वो मुख्य मुख्य सॉरी प्राइम मिनिस्टर हाँ, तब उस वक्त कभी कभी होती थी जब हम लोग तैयारी कर रहे थे 2014 के चुनाव की।
मुख्यमंत्री थे, so you were actively part of his campaign?
I was involved in the campaign, India Foundation was involved in the campaign in that capacity.
क्या योगदान था india Foundation का प्रधानमंत्री के कैंपेन में?
अभी चलिए, अभी ये सब वो बातें अभी ख़त्म हो गई। अभी क्या वो एक चुनाव था एक,
अरे ये तो अच्छी बात होगी ना भाई, आप, आप किसी में यकीन करते हैं, आपने उसकी मदद की, दर्शक कहेंगे कि बता नहीं रहे हैं Shaurya बाबू,
नहीं नहीं वो, वो नहीं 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 वो ये था कि देखिए क्या है कि 2014 एक बहुत बड़ा नेशनल एफर्ट था, मैं जैसे कहा परिवर्तन लाने का। उसमें अलग अलग लोगों ने योगदान दिया, जिन लोगों का कोई डायरेक्ट पॉलिटिकल रोल भी नहीं था उस टाइम पर, क्योंकि उनको लगा कि नेशनल इंटरेस्ट में ये आवश्यक है कि सत्ता का परिवर्तन हो और ऐसे लोग आएं जो देश के बारे में सोचें। उस समय पर ऐसे भी संस्थान जुड़े उस कैंपेन के साथ जो पॉलिटिकली या जिनका सत्ता से कोई लेना देना नहीं था। BJP को उसका क्रेडिट लेना चाहिए क्योंकि BJP उसकी का वो काम था। बाकी लोगों ने जो कंट्रीब्यूट किया वो ऐसे वो उन्होंने किया अपनी कन्विक्शन की वजह से। उन लोगों को उसके बारे में बात नहीं करना चाहिए क्योंकि अब वो क्योंकि वो अजीब लगेगा कि, कि किसका क्या कंट्रीब्यूशन था, क्या किया गया। BJP ने एक Election लड़ा, BJP ने वो Election जीता, BJP ने उसके बाद
जिसमें विवेकानंद फाउंडेशन और india Foundation समेत तमाम संस्थानों ने मदद की।
मेरे ख्याल से और भी कई और भी बहुत सारे संस्थान भी थे और इंडिविजुअल्स भी थे जिन्होंने मदद करी, आ, पर और वो ऑब्जेक्टिव अचीव हो गया और और उसका उस ऑब्जेक्टिव के अचीवमेंट के बाद एज अ कंट्री हम उससे बेनिफिट कर रहे हैं, ठीक है, और हम उसके बारे में बहुत प्राउड फील करते हैं।
कैसे बेनिफिट कर रहे हैं?
आपको एक ऐसा प्राइम मिनिस्टर मिल गया जिसने देश को एक बिल्कुल उसकी दिशा और दशा बदल दी, एक ये नया हिंदुस्तान का निर्माण कर रहा है। और नए, यही तो हम चाहते थे ना। हमको हमको 2009 में गुस्सा भी तो इसी बात का था, हमें कोई पॉलिटिक्स सत्ता का इशू थोड़ी था, हमको ये था कि यार ये क्या हो रहा है, मतलब जो कुछ भी हो रहा है, कोई कोई ऐसा लगे आप कोई करप्शन भी करता है कुछ नहीं होता, कोई कोल स्कैम भी कर जाता है, कोई कोई टेलीकॉम स्कैम कर रहा है, कोई जिसकी मर्जी आ रही है वो अटैक करके भी चला जा रहा है, और सब कुछ ऐसे ही बैठे हुए और सब कह रहे हैं यार क्या करें, देश डाउन जा रहा है, देश डाउन जा रहा है। आपको ये तो नहीं कोई कहता ना कि देश नीचे जा रहा है, लोग कह रहे हैं देश ऊपर जा रहा है, हिंदुस्तान आगे बढ़ रहा है, हिंदुस्तान दो अमृत काल आ चुका है, तो हम दो हज़ार सौ साल की आज़ादी होगी, वहाँ हम कौन।
उसी अमृत काल में कई लोग ये भी कहते हैं कि वेंडेटा पॉलिटिक्स हो रही है, नेताओं पे ईडी के छापे होते हैं और जैसे ही नेता भाजपा में आ जाते हैं सब ठीक हो जाता है। महाराष्ट्र के विधायकों की सूची गिनाई जाती है, असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा का नाम लिया जाता है, एक लंबी सूची है। अलग-अलग राज्यों के मुख्यमंत्री कहते हैं कि फेडरल स्ट्रक्चर पर प्रहार हो रहा है। इस तरफ भी अर्थशास्त्री ध्यान दिलाते हैं कि जो सांख्यिकी बताई जा रही है वो अपने आप में एक कंप्लीट और रोजी पिक्चर पेश नहीं करती है। तो इस अमृत काल में भी मतभेद हैं विद्वानों के बीच।
हाँ, और वो और और देखिए जो मतलब ये हम अभी उस विषय पे नहीं बात कर रहे, लेकिन जो एक पॉलिटिकल डिस्कोर्स होता है और एक जो पॉलिटिकल जिसे कहेंगे मैं एक एक डिस्कशन या एक, एक पॉलिटिकल एक्टिविटी होती है ऑपोजिशन और रूलिंग पार्टी के बीच में, तो वो तो स्वाभाविक है कि चलेगी, और जब पहले भी चलती आई है अभी भी चलेगी, तो हम उसके बारे में सेपरेटली बात कर सकते हैं। लेकिन आ, मैं कह रहा हूँ उस बात का आप इस बात से कोरिलेट नहीं कर सकते कि अगर ऐसा वैसा है तो देश कहीं नहीं जा रहा। मतलब हम एक अलग डिस्कशन कर सकते हैं कि हाँ हाँ कि हम उसका पैरामीटर्स पे अगर आप देख लें कि आज इंडिया की जो नेट परफॉर्मेंस है, अगर ये दस पन्नों का पर्चा है, ठीक है ना, और आज हम कहाँ पे स्कोर कर रहे हैं, बनस्बत हम दो हज़ार आठ, दो हज़ार चार से 2014 के बीच का रिपोर्ट कार्ड देखें और 2014 से 2023 का, तो ये कोई उन्नीस बीस का फ़र्क नहीं है, ठीक है ना।
नहीं नहीं, ये तो कोई कह ही नहीं रहा, कहीं नहीं जा रहा है।
ये बिल्कुल मतलब कंपार्टमेंट पास और you know above average performance का फ़र्क है।
जब आप ये कह रहे हैं, आप तो अर्थशास्त्र के आ, माहिर व्यक्ति हैं, तब आप जीडीपी के आंकड़ों की बात कर रहे हैं, जीडीपी ग्रोथ के आंकड़ों की।
हाँ, मैं जीडीपी मैं, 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 मैं उसमें कई आंकड़े ले सकता हूँ, ठीक है। मैं जीडीपी ग्रोथ की बात कर सकता हूँ, मैं उसके अंदर डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर
आप ये सेइंग कि 2008 से 2014 के बीच जीडीपी ग्रोथ का जो आंकड़ा था, 2014 से 2023 के बीच वही है, बेस को चेंज करने के बावजूद।
नहीं, देखिए 2004 से जो 2008 का जो आंकड़ा था ना, वो करेक्ट आंकड़ा नहीं है मनमोहन सिंह साहब की सरकार को एट्रीब्यूट करने का, क्योंकि वो 2004 से 2008 का जो आंकड़ा था वो बेसिकली उनको जो 2099 से 2004 तक अटल जी की सरकार में काम किया गया था उसका मोमेंटम इफेक्ट मिला। अगर हमको उनकी परफॉर्मेंस देखनी है तो हमको ये देखना है कि 2008 की जब ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस हुई उसके बाद से उन्होंने अर्थव्यवस्था को कहाँ ले गए 2013 तक। हमने जब सरकार में इनहेरिट किए 2014 की सरकार, तो हम पे कर रहे थे, हमें जो पहले चार पाँच साल उसकी कॉस्ट पे करनी पड़ी जो 2008 और 13 के बीच में हुआ, जब पूरी पॉलिसी पैरालिसिस हो गई, जब इंडिया के पास इतनी गोल्डन अपॉर्चुनिटी आई कि दुनिया में ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस था और इंडिया सब ग्लोबल इन्वेस्टमेंट ला सकता था इंडिया के अंदर, उस वक्त We, we not only rose to the occasion, we also, when everybody else was having a global financial crisis, we were having a credibility crisis of our own.
So according to you we couldn't rose to the occasion.
हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर में घोटाले पे घोटाले हो रहे थे, हमें यही नहीं पता था कि सरकार कमीशन की सरकार है या सरकार पॉलिसी की सरकार है, ठीक है ना। तो एक बड़ा ही अजीब सा माहौल था।
चल, ये क्रेडिबिलिटी आपने शब्द इस्तेमाल किया और मैं बड़ा खुश हूँ कि आप अपने ऊपर, चूँकि आप सार्वजनिक जीवन में हैं तो जो भी इल्ज़ाम लगाए गए उन पे आप अपनी बातचीत रख रहे हैं।
तो you know
2019 की कौशल श्राफ की बाइलाइन से कैरवन की रिपोर्ट है। ये रिपोर्ट कोर्ट में भी विचाराधीन है। एक मुकदमा आपकी तरफ से किया गया है मानहानि का। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार डोभाल के बेटों की फर्जी कंपनियों का जाल, ये हिंदी में जो रिपोर्ट आई थी उसका शीर्षक है। इसमें इल्ज़ाम लगाया गया है कि आपके भाई विवेक वो केमैन आइलैंड में हेज फंड चलाते हैं और उसके बाद एक लंबा सिलसिला है कि किस तरीके से आप लोगों के व्यापारिक हित जुड़े हुए हैं और ये कैसे कन्फ्लिक्ट पैदा करता है। फिर आप कोर्ट में गए, क्या हुआ कोर्ट में? जयराम रमेश ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उन्होंने भी कोर्ट में कुछ कहा, ज़रा ये प्रसंग बताइए।
तो 2019 की Election से पहले वही वही मैंने कहा कि वायर के टाइम तक तो हमें इतना पता नहीं था कि देश के अंदर ऐसा भी कानून है और ऐसा भी है कि आप क्यों अगर आप सही पर हैं तो आपको जब लोग आप पे आरोप लगाते हैं तो आपको ना उनको एक सबक सिखाना चाहिए, ठीक है।
सबक सिखाना।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि ऐसे कोई भी कुछ बोल दे और आप शरीफ हैं, आप कुछ नहीं बोलेंगे तो आपका केस बाय डिफ़ॉल्ट चला जाएगा। आप चुप रहेंगे, आप बोलेंगे यार आपके आदमी के मुंह क्यों लगना, जब उस बात में कोई सच्चाई नहीं है, हमें कौन क्या चाहिए एक्सप्लेनेशन। लेकिन वो गलत चीज़ है। और जो अभी राहुल गांधी जी के साथ हुआ, मैं बहुत खुश हूँ ये हुआ, क्योंकि अगर हमें ये बात पता होती दो हज़ार चौदह सोलह सत्रह में जब उन्होंने वायर वाला किया था, तो उस वक्त हमको, हम भी उस जर्नलिस्ट को कोर्ट लेके जाते, पर चलिए वो बात गई। पर 2019 तक हम थोड़े से ज़्यादा और नॉलेजेबल हो गए थे। तो जब इन्होंने कैरावन वालों ने ये आरोप लगाया जिसका कोई सर पैर आधार नहीं, मतलब ये तो उससे भी ख़राब जॉब था जो वायर वालों ने किया, क्योंकि इन्होंने बहुत अपना रिसर्च विसर्च किया और उसके आधार पर जयराम रमेश जी जो एक कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता थे और इम्पोर्टेंट लीडर है, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी और उन्होंने ये आरोप लगा दिया कि साहब मेरे भाई का बिजनेस है और वो डीमोनेटाइजेशन का पैसा है, नोटबंदी का पैसा है, का हाँ मतलब अगर समय हो तो मैं उसको एनीवे, बट उसका सब्सटेंस ये है कि क्या हुआ।
नोटबंदी के तेरह दिनों बाद पंजीकृत की गई कंपनी।
हमने कहा ठीक है, हमने एक क्रिमिनल, सिविल नहीं, क्रिमिनल डेफेमेशन फाइल किया। हमने कहा हमें आपसे कोई पैसा नहीं चाहिए, हम आपको जेल में देखना चाहते हैं। और मेरे भाई ने कहा कि मैं ऐसा है, उसने कोर्ट में जाकर दो, अब जिस दिन से 2000 से उसने अपनी नौकरी शुरू करी, उस दिन से उसने अपनी हर दिन की सैलरी स्लिप और इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर दिया। और उसने कहा कोर्ट में कि अब मैं खड़ा हूं, आप मुझसे जो सवाल पूछना चाहते हैं। डेढ़ साल तक उसकी उसका क्रॉस एग्जामिनेशन हुआ, कोर्ट में सवाल पूछे गए, उनके वकीलों ने पूछा, ये जो ये जो उनके डिफेंस वाले, हमने तो क्रिमिनल डेफेमेशन किया, ये जयराम रमेश साहब के उनके।
किनके वकीलों ने?
उसके बाद जब उसका पूरा का पूरा क्रॉस एग्जामिनेशन हो गया और हमने सारे डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिए, तो उनकी बारी आई जयराम रमेश साहब की। हमने कहा अब उनके कोर्ट में बुलाया, हम उनसे सवाल पूछेंगे। उस समय जयराम रमेश साहब ने कहा कि साहब बहुत गलत हो गया, हमसे तो गलती हो गई, हम कोर्ट में आएंगे तो आप हमसे सवाल पूछें, हमारा कोई आधार नहीं है, तो हम इसको हमसे रफा दफा कर दिया। मैंने कहा रफा दफा का क्या मतलब है यार?
ये उन्होंने आपसे क्या फोन पे कहा?
नहीं, मतलब उन्होंने हमारे अपने चैनल से कहा, हमने कहा हम एक ही तरह से मानेंगे, आप इसकी एक सार्वजनिक अपॉलोजी दीजिए, आपको सबके सामने बोलना पड़ेगा और आपको अपनी कांग्रेस की वेबसाइट से ये सब हटाना पड़ेगा कि आपने गलती करी और आप इसके लिए माफ़ी है।
मुलाकात हुई।
और उसके बाद उन्होंने सार्वजनिक अपॉलोजी टेंडर करी एक डेढ़ साल के अंदर। मतलब उनका क्रॉस एग्जामिनेशन नहीं शुरू हुआ, क्योंकि अगर उनका क्रॉस एग्जामिनेशन शुरू होता तो फिर हम भी इसको उसके एंड तक लेके जाते हैं कि कहाँ तक है इसको। तो पॉइंट बीइंग कि अगर आप वो मैगजीन के साथ चल रहा है, क्योंकि मैगजीन का मैगजीन का साथ I guess वो मुकदमा चलेगा और वो जब तक वो, वो उनका टेक्निकल सबमिशन है कि साहब हमने तो कोई, हमने तो सिर्फ हम हम हमने हर स्टेटमेंट के पीछे अंग्रेजी में ये लिख दिया कि हमको ऐसा पता था, ये है कि हमने ये, हमें ये, हम कोई चार्ज नहीं कर रहे।
और मैगजीन के साथ मुकदमा चल रहा है अभी?
वो अगर वो आर्टिकल भी आप पढ़ें तो उसमें कोई चार्ज थोड़ी है, उसमें भी इन्होंने उन्होंने कहा साहब इनके भाई ने, मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, उन्होंने कहा कि इनके भाई साहब ने नवंबर 2016 में अपना हेज फंड शुरू किया।
21 नवंबर को, और 15 नवंबर को मोदी साहब ने डिमोनेटाइजेशन किया। अब मैं गेट द डेट्स रॉन्ग, इसलिए 8 नवंबर, हाँ तो 8 नवंबर और 21 नवंबर, ठीक है।
8 नवंबर था,
अब हमने तो बस इतना ही कहा। अब आप इसमें इन्फरेंस कर लीजिए कि अगर 8 नवंबर को डीमोनेटाइजेशन हुआ और 21 नवंबर को हेज फंड हुआ तो आ, क्या ये संयोग है।
संयोग है कि प्रयोग है?
गलती जयराम रमेश जी ने करी, क्योंकि जयराम रमेश जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जैसे एक पॉलिटिशियन की तरह जाके बोल दिया कि साहब 8 नवंबर को ये हुआ, 21 नवंबर को ये हुआ, इसका मतलब सारा डीमोनेटाइजेशन का पैसा इंडिया में आ गया और इनके फंड की तरह। तो वो तो बिल्कुल क्लियर कट केस हो गया डेफेमेशन का। इनकी टेक्निकल डिफेंस हुई कि हमने ये सब कहा कहा। अब मैं आपको एक उदाहरण देता हूं। <laughs> जब दुनिया के 85% हेज फंड केमन आइलैंड में ही रजिस्टर होते हैं, वो दुनिया की एक रजिस्टर है। हेज फंड बनाने के लिए एक फंड एक साल पहले एप्लीकेशन देता है कि मेरा भाई का अगर फंड 26 नवंबर 2021 को चला तो उसकी एप्लीकेशन 26 नवंबर 2020 को गई होगी, ठीक है। मेरे भाई ने 35 मिलियन टोटल फंड रेस किया, उसने एक पैसा हिंदुस्तान में ना रेस किया ना हिंदुस्तान में कभी आया, इन्वेस्ट भी नहीं किया। वो तो चाइना का फंड था, चाइना में और ताइवान में इन्वेस्ट करता था, ठीक है। ये सब इसने आर्टिकल ने कहीं नहीं लिखा, उसको पता भी नहीं होगा या उन्होंने रिसर्च भी नहीं की होगी। उन्होंने तो बस इतना लिखा कि 8 तारीख को हुआ और 21 तारीख को हुआ, इसका मतलब जरूर कोई यहाँ पर देखिए घोटाला है। तो उनका ये टेक्निकल डिफेंस होगा कोर्ट में कि साहब हमने तो दो फैक्ट्स किए, ये बात भी सही है कि उनका फंड 21 नवंबर को हुआ, ये बात भी फंड 8 नवंबर को है, लेकिन ये कोर्ट कोई में केस चल रहा है, देखते हैं ये कहाँ तक जाता है। पर जयराम रमेश जी ने अपनी गलती का एहसास रियलाइज किया कि साहब इस
एक इसमें इन्होंने ये भी लिखा कि केमन आइलैंड से 2017 के बाद भारत में प्रत्यक्ष पूंजी निवेश यकायक बढ़ गया, पर वो पूरा केमन आइलैंड से लिखा।
साहब एक बात बताइए, अरे साहब एक बात बताइए, अगर 85% दुनिया की इंडस्ट्री केमन आइलैंड में है और इंडिया के अंदर फॉरेन इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है, तो वो केमन आइलैंड से नहीं आएगा तो कहाँ, कहीं अफ्रीका से आएगा? अरे भाई जहाँ के जहाँ जहाँ पर कंपनी रजिस्टर होती हैं, अगर आपने कहा कि हिंदुस्तान की 50% कंपनियाँ या 70% कंपनियाँ बम्बई स्टॉक एक्सचेंज में रजिस्टर होती हैं, फिर आपने कहा कि साहब बम्बई से पैसा देश भर में जा रहा है, तो एक बात बताइए कि अगर बम्बई में कंपनियां रजिस्टर होती हैं तो कानपुर से आएगा क्या पैसा? वहीं से तो आएगा। इसमें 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 और बात क्या है? और दुनिया में केमन आइलैंड में 85% of the hedge fund industry global registered है। तो इसका ये मतलब नहीं कि वो हेज फंड इंडस्ट्री सारी की सारी इल गॉटन मनी है या वो ब्लैक मनी है। फिर तो ये तो वही मैंने कहा ना, बिल्कुल अनपढ़ गंवार जर्नलिज्म का उदाहरण है ये। ना आपने पढ़ा, ना आपने रिसर्च करी, ना आपने इन्वेस्टिगेट किया, ना आपको कुछ पता है। आप बस आ, हवा में फायर कर देते हैं, सोचते हैं शरीफ लोग हैं, उनको कुछ बोल दो। अगर हम इस पर कुछ जवाब नहीं देते, Election खत्म हो गया, बात खत्म हो गई। हमने उस टाइम पर किया, चिपका तो चिपका, नहीं चिपका तो नहीं चिपका।
लेकिन अगर मुड़ के कोई आदमी कह दे, जैसे राहुल गांधी को जी ने कहा सारे मोदी चोर हैं, एक मोदी खड़ा हो गया, उसने कहा यार मेरी, मेरा लेना ना देना, मेरी कास्ट को तुम क्यों कर रहे हो, अब तो मैं तुम्हें कोर्ट ले जाऊंगा, अब कानून तो आपके लिए हमारे लिए बराबर है ना, तो वो जीत गया। एक ही सच्चे आदमी को
नहीं, पर इसमें भी एक सवाल पूछा जा रहा है कि देश में कितने मानहानि के मुकदमे चल रहे हैं जिसमें इस तरह फुर्ती से फैसला आता है और वो भी मैक्सिमम पनिशमेंट दिया जाता है। कांग्रेस के पक्ष की तरफ से ये सवाल पूछा जा रहा है।
तो अब होना चाहिए। और मेरे ख्याल से तो अगर कांग्रेस वालों को लगता है कि उन पे भी मानहानि का मानहानि का तो उनको करना चाहिए ना। वो मैं यही सब, सम, यही मैं कहता हूँ ना कि मैं आपसे जो कह रहा था कि इनकी प्रॉब्लम क्या है, मैं, मुझे आप धीरे धीरे समझ आ रही है। इनकी प्रॉब्लम ये है कि जैसे मैंने कहा ना, अंग्रेजी में कहते हैं कि अगर आपके पास हथौड़ा है तो आपको हर चीज़ नेल दिखती है, क्योंकि ये खुद करप्शन में लिप्त थे, ये ये काम करते थे, इनको लगा कि दुनिया में सब ऐसे हैं। इन्होंने कहा भाई ऐसे कैसे हो सकता है कि यार ये इतना बड़ा थिंक टैंक है, इतना बड़ा सरकार के साथ चलता है, इतने लोगों से कनेक्टेड है, उनको इनको समझ नहीं आता कि
सो you think कि अलग अलग सेक्शंस हैं जो Ajit Doval को निशाने पर लेना चाहते हैं, इसलिए आप लोगों को लपेटे में लेते हैं?
नहीं नहीं वो भी वो कभी वो वो भी एक कारण हो सकता है, वही मैंने कहा वो भी एक कारण हो सकता है कि आप आप और लेकिन उनको जैसे मैंने कहा ना कि उनको, क्योंकि उनको ऐसा लगता था कि दुनिया ऐसी है, उनको लगता है सब ऐसे हैं, उनको ये नहीं लगता कि ऐसे भी कुछ लोग हो सकते हैं जो ऑनेस्ट हैं, जो राष्ट्रवाद से प्रेरित हैं, जो इतने कॉम्पिटेंट हैं कि उनको दुनिया भर में कहीं से भी वो पैसा कमा सकते हैं, उनकी उनको ये कमाने के लिए ये चोर ये चोर,
एक एक Shaurya जो आप ये सब चीज़ें बता रहे हैं, एक चीज़ जो बार बार कही जाती है वो है कि आ, अगर आप ऐसे लोगों को साथ लाएं जिनके कनेक्शंस बहुत अच्छे हैं रूलिंग रिजीम में, तो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस हो जाता है।
तो मैं आपको उसका भी एक उदाहरण देता हूँ। अब मैं उसका भी एक मैं डेटा आपसे पूछता हूँ। अभी तो नौ दस साल हो गए ना सरकार को, दसवां साल हो गया है। इस देश में जहाँ ट्वेंटी फोर बाई सेवन जर्नलिज्म है, कांस्टेंट अटेंशन है मीडिया का, आप मोदी सरकार के साथ डिसएग्री कर सकते हैं उनकी पॉलिसीज पर, ठीक है, अब you can have the opinion, but दस साल के अभी कोई छह महीने का एविडेंस थोड़ी है। अब दस साल में अब कितने उदाहरण लेके आए हैं जहां आपने कहा कि ये सरकार में करप्शन है या कोई सरकार का व्यक्ति करप्ट है। आपने हर चीज पर नाम उठाया जो भी राष्ट्रहित में था, वो, वो ना आप उसको कोर्ट में जीत पाए ना पब्लिक में जीत पा रहे हैं। और मैं आपको दस साल का एग्जांपल दे रहा हूं ना, अगर इतनी लिप्त होती है, आपने कहा इतने कनेक्शन से चल रही होती सरकार और इतने कनेक्शन से काम हो रहा होता, तो कहीं ना कहीं तो एविडेंस आता ना, कहीं ना कहीं तो खुलता भी। ऐसा आप इसको कॉन्स्टेंटली तो छुपा के नहीं कर सकते ना। तो कोई कोई मतलब मैं कह रहा हूं एक श्रेड ऑफ एविडेंस नहीं। और ये इस सरकार के we must, ये एक परिवर्तन है इस देश में, क्योंकि इस देश की पॉलिटिकल सिस्टम में ये पहले हमने कभी देखा ही नहीं था।
उनको जर्नलिस्ट भी सरप्राइज नहीं कि ऐसा कैसे हो रहा है, ठीक है ना। तो यू मस्ट गिव क्रेडिट कि ये बदलता हुआ हिंदुस्तान है या ऐसा है। यहाँ पर आप क्या जानते हैं वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है, आप किसको जानते हैं ये इररिलेवेंट है। हम ऐसे भारत को निर्माण करना, हम कॉमनवेल्थ गेम्स में मेडल जीत के आते हैं क्योंकि वो हम जानते क्या ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हम किसको जान के थे और वहाँ पहुँच गए, वो समय निकल गया Hindustan।
It can be the beginning of a long debate, क्योंकि आपने कॉमनवेल्थ के मेडल्स का जिक्र किया, मेरे सामने जंतर मंतर पर धरने में बैठे पहलवानों की शक्ल।
वो अलग विषय है।
हाँ, वही मैंने कहा ना कि किसको जानते हैं कि भी एक बड़ी लंबी बहस है, लेकिन अब क्या लोग ये उम्मीद करें कि Shaurya Doval ज़्यादा और नज़र आएंगे पब्लिक स्फीयर में, पार्टी की प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में, आर्थिक मामलों पर सरकार का पक्ष रखते हुए, जैसे आपकी आ, सीनियर निर्मला सीतारामन का एक ट्रेजेक्ट्री रहा, आर्थिक मामलों की जानकार, पार्टी की प्रवक्ता और उसके बाद मंत्री पद का सफर।
आ, नहीं, ये देखिए, अब ये मैं नहीं कह सकता कि, कि मेरे लिए क्या, मैं क्या आगे वो करूँगा।
BJP कहेगी तो ज़्यादा एक्टिवली इंगेज हो जाएंगे,
अब जब अगर जो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी देगी तो वो उस समय पर वो करना पड़ेगा। अगर
और फिर आपके जो आप कंपनी चला रहे हैं जिसके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं।
नहीं, अगर मैं दोनों चीज़ों को मैनेज करके कर सकता हूँ तो मैं करता रहूँगा। अभी तो पिछले पंद्रह साल, मतलब दो हज़ार नौ से तो चौदह साल से तो कर ही रहा हूँ। अगर ऑब्वियसली नहीं करना, नहीं, नहीं मतलब अगर इतना वो नहीं होगा तो उस वक्त वो निर्णय लेंगे। अभी तो ऐसा कोई वो, वो कॉन्फ्लिक्ट, मतलब अभी ऐसी कोई रिस्पॉन्स, ऐसा तो कोई ज़रूरत नहीं पड़ी है कि I have to choose one over the other.
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया Shaurya Doval, आपने इतने विस्तार से हमसे बात की। Jamghat में सवालों का और संवाद का सिलसिला चलता रहेगा। इस पूरी बातचीत के बारे में आपकी जो भी राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। देखते रहिए Lallantop.